Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. Good evening सभी को। अभी आर्ट्स एंड कल्चर चल रहा है jharkhand gs में, और ऐसा नहीं कि ये फर्स्ट टाइम चल रहा है, इसके पहले कंप्लीट करवाया जा चुका है ये। ओके, तो सेकेंड टाइम चल रहा है, और इसके बाद जो स्टार्ट होगा, जब एप्लीकेशन आ जाएगा सब कुछ नए सिरे से स्टार्ट करवाया जाएगा। ओके, तो आर्ट्स एंड कल्चर में अभी हम लोग ट्राइब्स पढ़ रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट कह सकते हैं, चैप्टर कह सकते हैं jharkhand gs के लिए। ओके, अब ये जो पूरा का पूरा आर्ट्स एंड कल्चर है ट्राइब से ही भरा हुआ है, कुछ टॉपिक को अगर छोड़ दिया जाए तो, तो काफ़ी अच्छे से आपको ये पढ़ना होगा, और सब कुछ ज़्यादातर सभी चैप्टर में आपको फैक्चुअल चीज़ें ही मिलेंगी, इसलिए याद करना जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट इसमें टास्क हो जाता है। ओके, thank you अलंकार विश्वकर्मा। चलिए, तो इसके पहले चार ट्राइब्स हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। एक है Santhal, उसके बाद हम लोगों ने क्या कंप्लीट किया, एप्लीकेशन ला रहे हैं क्या सर? हाँ, एप्लीकेशन आ रहा है। Santhal हो गया, इसके बाद Oraon हो गया, फिर Munda और Ho जनजाति। मैंने कहा था कि इसके बाद जितने भी ट्राइब कंप्लीट करवाए जाएंगे तो वो इस तरह से होगा कि एक लेक्चर में कम से कम दो ट्राइब तो रहेगा ही रहेगा, ज़्यादा भी हो सकता है, डिपेंड करता है, लेकिन कम से कम दो रहेगा ही रहेगा इसके बाद। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले हम लोग एक रिवीजन कर लेते हैं क्वेश्चंस के थ्रू ही, ताकि दिमाग में रहे हम लोगों ने क्या पढ़ा है, ताकि कंपेयर कर सकें आप। ओके, डेली एक लेक्चर कंसेप्चुअल का भी ले सकते हैं क्या सर? हाँ बिल्कुल ले सकते हैं, मैं ये क्लास करवाऊंगा अभी, लेकिन थोड़ा मुझे भी समय चाहिए, ज़्यादा नहीं, एक वीक का समय चाहिए और अच्छे से करवाया जाएगा। ओके, तो Santhal, Oraon, Munda, Ho जनजाति का आज जो है कंबाइंड क्लास हो रहा है। आप इसको ध्यान से, सारे क्वेश्चंस वही हैं, सारे क्वेश्चंस वही हैं, लेकिन कंसेप्चुअल मैं कोशिश करूंगा कि काफ़ी कुछ इसमें बता सकूं, एक्सप्लेन कर सकूं, ताकि ये अच्छा से रिवाइज हो सके हो सके। ओके, वॉइस अलग लग रहा है, this is umashankar. चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है। अच्छा, यहाँ पर कुछ मैं कॉमन पहले बता देता हूँ, ठीक ना, पहले हम लोग कॉमन एक समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है, एक आइडिया ले लेते हैं। जैसे झारखंड के ट्राइब की अगर बात की जाए, झारखंड के ट्राइब्स की बात की जाए, देखिए मेरा जो क्वेश्चंस वाला क्लास होता है ना, ये कंसेप्चुअल से कम नहीं होता है। ओके, हाँ बिल्कुल, कैसे नहीं सुनूंगा, धनबाद का ही रहने वाला हूँ। अब देखिए, ये नहीं कि मैं पटना में हूँ तो झारखंड के न्यूज़ से कटा हुआ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ मेरा काम चल रहा है इसलिए मैं यहाँ पटना में हूँ। ओके, झारखंड के ट्राइब्स के बारे में काफ़ी कुछ आप जानते हैं, थोड़ा सा मैं रिकॉल करवा दूँ। झारखंड में देखिए वैसे तो गंजू और भोक्ता ये दो ऐड हो चुके हैं, लेकिन ऑफिशियली कुछ कुछ अभी टर्म्स एंड कुछ प्रोसेस बचा हुआ है। तो फिलहाल आप थर्टी टू ही याद रखिएगा। झारखंड का जब गठन हुआ था उस समय तीस जनजाति थे, बाद में 2003 में Kanwar और कोल को जो है ऐड किया गया, कोल और Kanwar को जो है ऐड किया गया। तो टोटल कितने जनजाति हैं? बत्तीस जनजाति। अब इस बत्तीस जनजाति में 24 जो है और ये आठ, इस तरह से ये बटा हुआ है, ठीक है। तो ये जो 24 है, ये जो हम लोग कहते हैं जनजाति या फिर आदिवासी कह सकते हैं वो है, ठीक है। और ये जो आठ है ये आदिम जनजाति है। आदिम जनजाति कहने का मतलब ये है कि अभी भी इनका जो रहन सहन है वो उसी तरह से चला आ रहा है जो परंपरागत चीजें हम लोग पढ़ते हैं। ओके, मतलब इनकी जो आर्थिक स्थिति है अभी भी दयनीय है, ये भी मेन स्ट्रीम से नहीं जोड़ पाए हैं। तो ये आठ ट्राइब कौन कौन है ये आपको पता होना चाहिए। ये जो आठ ट्राइब हैं जो कि आदिम जनजाति हैं, ये आपको नहीं, बैच टू में टीचमेंट के लिए क्लोज हो गया पूरी तरह से, जिन्होंने ले लिया उनको काफी कुछ फायदा मिल रहा है। लेकिन नहीं नहीं, वो जो है वो सूरज सर हैं और वो आईपीएस नहीं है, झारखंड jpsc के थ्रू गए हुए हैं। लगता है फर्स्ट टाइम देख रहे हैं ना लेक्चर, इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा। ओके, तो ये जो है आदिम जनजाति आठ जो है इसका नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो आठ जनजाति हैं कौन कौन है इसका हम लोग देखते हैं। देखिए पहाड़ी आप लोग याद रखिएगा दो, एक हो गया शौर्य पहाड़िया, पहले माल पहाड़ी याद कर लीजिए, माल पहाड़िया, शौर्य पहाड़िया, ठीक है। नहीं नहीं, वो जो है वो सूरज सर का है। सूरज सर अभी ट्रेनिंग चल रहा है इसलिए कुछ पढ़ा नहीं पा रहे हैं। ट्रेनिंग में अभी एग्जाम भी चल रहा है ना, ट्रेनिंग के दौरान काफ़ी थोड़ा टफ चल रहा है एक महीने से सेशन, और उनका आज से एग्जाम भी स्टार्ट हुआ है उन लोगों का जो होता है। ओके, तो माल पहाड़िया, शौर्य पहाड़िया, ये तो आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद क्या याद रखिएगा, याद कैसे रखना है, देखिए कुछ किसी भी चीज को याद रखने का तरीका ऐसा होना चाहिए। मेरा नाम umashankar है, अच्छा आपका लगता है फर्स्ट क्लास है। देखिए किसी भी चीज को याद रखने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि उससे कुछ और भी कंसेप्ट क्लियर हो जाए।
तो इसमें क्या है, जनसंख्या पूछा जाता है कि किसका जनसंख्या ज्यादा है और किसका जनसंख्या कम है। तो क्यों ना हम लोग इसको इस तरह से याद करें कि जनसंख्या भी कंप्लीट हो जाए। तो सबसे ज्यादा जनसंख्या जो है, अगर आदिम जनजाति की बात की जाए, वैसे तो सबसे ज्यादा जो है ये Santhal ट्राइब का है जनसंख्या, और उसके बाद सबसे लास्ट जो है ये Khond जनजाति का आता है, ठीक है। लेकिन हम लोग बात करें आदिम जनजाति के लिए, ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है, फिर हम लोग क्वेश्चन पे आएंगे, ठीक है। तो माल पहाड़िया, सौरिया पहाड़िया है। अब इसके बाद क्या याद रखना है, तो स्टार्टिंग है, मतलब सबसे ज्यादा तो माल पहाड़िया है, ठीक है, उसके बाद सौरिया पहाड़िया, फिर क्या आएगा, फिर आएगा कोरबा। कोरबा के बाद क्या आता है, कोरबा के बाद आता है परहिया, ठीक है। इसके बाद क्या आता है, Birhor. Birhor के बाद क्या आता है, Asur, और Asur के बाद सबर, फिर आता है बिरजिया। ये जैसे मैंने लिखा है वैसे ही आप इसको याद कीजिएगा। इस तरह से याद करने का फायदा ये है कि आपको जनसंख्या पता चल रहा है आदिम जनजाति के लिए, मतलब आदिम जनजाति में सबसे ज्यादा जनसंख्या माल पहाड़िया का है और सबसे कम किसका है, बिरजिया का है, ठीक है। ये चीज है। भील नहीं, भील देखिए वो इंडिया की बात करेंगे तो अगर झारखंड में आएंगे तो झारखंड में सबसे ज्यादा Santhal का है, ओके। और अगर इंडिया की बात करते हैं तो Santhal का नंबर थ्री आ जाता है, नंबर एक पे भील आता है, फिर Gond आता है, फिर Santhal आता है, फिर उसके बाद Oraon Munda हो आता है, ओके। तो दोनों के लिए ध्यान रखना है। तो ये जो है आपको इस तरह से याद रखना है, ठीक है। ये हो गया आदिम जनजाति। अब इसमें क्या है कि एक होता है प्रजातीय दृष्टिकोण से, प्रजातीय प्रजातीय दृष्टिकोण कहने का मतलब ये है कि जो बॉडी का स्ट्रक्चर है, जो बॉडी का स्ट्रक्चर है मतलब किस तरह से दिखता है, ओके, नाक का शेप कैसा है, चेहरा कैसा है, सर कैसा है, तो ये जो होता है ये प्रजातीय दृष्टिकोण से डिवाइड किया जाता है। तो मेनली तीन पाया जाता है झारखंड में, सिर्फ झारखंड की बात नहीं है, पूरे इंडिया में मेनली तीन पाया जाता है। तो इसमें जो है प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड होता है, प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड, उसके बाद क्या आता है ऑस्ट्रेलॉइड, और फिर आता है द्रविड़, द्रविड़, द्रविडियन, द्रविडियन, ठीक है। तो ये हो गया, ये मेनली तीन है। तो ये है क्या, ये jssc दोगे क्या अभी? बैच टू में कब से क्लास होगा सर? बैच टू में मैं वेट कर रहा था एप्लीकेशन का, ठीक है। बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है आज अलग अलग तरह का, टॉपिक से हटके। इतना अच्छा टॉपिक मैं स्टार्ट कर रहा हूँ सबको कंबाइंड रूप से, आपको ये सब पूछना चाहिए था। जो डाउट होगा वो पूछिएगा, एक साथ क्लियर होगा, ठीक है। ये सब क्वेश्चन हटाइए। लैंग्वेज के बेसिस में कितने टाइप के होते हैं? हाँ, लैंग्वेज वाला एक अलग सेक्शन है, लैंग्वेज वाला जो है हम लोग अलग सेक्शन करेंगे, ठीक है। ये कुछ खास है नहीं तो हम लोग इसी में कर ले रहे हैं। लैंग्वेज में क्या है कि उसमें पढ़ना होता है ठीक से, ओके। हाँ, टॉपिक रिलेटेड ही क्वेश्चन आप लोग पूछिए, वरना फिर काफ़ी ज़्यादा लेक्चर लंबा हो जाएगा, दिक्कत आप ही लोगों को होगी, है ना। तो आप लोग टॉपिक से जुड़े क्वेश्चन पूछिए और इधर उधर की बातें लास्ट में आप पूछिएगा, सारा आंसर मैं करूंगा, ठीक ना। प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड, ऑस्ट्रेलॉइड, द्रविडियन। तो इसमें देखिए आपको ध्यान रखना है कि ये जो ऑस्ट्रेलॉइड है, ऑस्ट्रेलॉइड में आता है Munda और Karmali, ठीक है, Munda और Karmali. बहुत जगह Munda को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड में रखा जाता है, लेकिन मैंने ज्यादातर बुक में देखा है कि जो Munda है वो मतलब जहां सटीक आंसर होना चाहिए, जो सटीक जानकारी मिल रही है, तो Munda को ऑस्ट्रेलॉइड में रखा गया है, ना कि प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड में रखा गया है। तो उसी हिसाब से ये मैंने लिखा है, ठीक है। अब रह गया प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड और द्रविडियन, तो ये आपको याद करना पड़ेगा। याद कैसे किया जाता है ये भी मैं आपको बताऊं, बता दूंगा धीरे धीरे, ठीक है। फिलहाल की आप ये, फिलहाल के लिए आप ये जानिएगा कि अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है, क्या पढ़ा है हम लोगों ने पढ़ा Santhal, फिर उसके बाद पढ़ा Oraon, उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा था Munda, फिर हम लोगों ने पढ़ा Ho. तो ये जो Santhal और Ho है, Santhal Ho आ जाता है किसमें, प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड में, जबकि Oraon आता है द्रविडियन में और Munda आता है ऑस्ट्रेलॉइड में। तो जहां जहां हम लोग कंप्लीट करते चले जा रहे हैं वो कम से कम आपको याद होना चाहिए, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है। तो ये थोड़ा सा बेसिक हो गया। उसके बाद क्या है कि झारखंड में जो जनसंख्या आपको पता है तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस के आसपास है, ठीक ना, ये आपको पता है। अब इसमें जो आदिवासियों की जनसंख्या है, अनुसूचित जनजाति की जो जनसंख्या है वो कितनी है, ये जो जनसंख्या है ये छियासी लाख पैंतालीस हजार बयालीस है, ओके। और ये परसेंटेज में कितना आता है, ये परसेंटेज में आता है छब्बीस दशमलव दो शून्य प्रतिशत। ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग है, ओके। अब यहां पर ये आपको देखना है कि ये जो जनसंख्या है इसी में अब सबसे ज्यादा जनसंख्या किसका है, Santhal का जनसंख्या है। तो Santhal का जो जनसंख्या फिगर में भी याद कर सकते हैं, लेकिन परसेंटेज ज्यादा बेहतर रहेगा, तो परसेंटेज आपको याद करना है, ओके। Santhal का हो गया, फिर Oraon का हो गया, Munda का हो गया और Ho का हो गया। ये बिल्कुल जो है डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा हुआ है, ओके। तो ये कंप्लीट है। और उसके बाद अब यहां पर आपको देखना है कि झारखंड में, झारखंड में सबसे ज्यादा जनसंख्या आदिवासियों की जो पाई जाती है वो कहाँ पाई जाती है। अगर फिगर की बात करें तो हो जाएगा रांची, और अगर परसेंटेज की बात करें तो हो जाएगा खूंटी। इस चीज का ध्यान रखना है, ठीक है। ये हो गया, ये कुछ कुछ बेसिक है और इसी चीज को हम लोग समय के साथ क्लियर करते चले जाएंगे, ठीक है।
ठीक है, चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखते चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? अच्छा, इसमें डाउट होता है, अभी भी अभी अभी भी बहुत लोगों को डाउट है। देखिए 2011 का जो सेंसस है तो उसमें यह बताया गया कि नंबर एक पे जो है वो Gond है और नंबर दो पे जो है भील है, ठीक है। फिर 2011 का जो सेंसस है इसमें नंबर एक पे भील हो गया और नंबर दो पे Gond है। और 2011 से लेकर अभी 10 साल हो गया है, मतलब सेंसस का टाइम हो गया है ना 2021 का, अभी भले ही हुआ नहीं है लेकिन टाइम हो गया है। तो बहुत जगह अपडेटेड डेटा मिलता है, लेकिन क्वेश्चन का जो आंसर की होगा वो सेंसस के अकॉर्डिंग ही होगा, ना कि अभी आप जो इंटरनेट में सर्च करते हैं। तो इस चीज का ध्यान रखना है। अगर क्वेश्चन में आता है कि सबसे ज्यादा जनसंख्या किसकी है तो आपको भील आंसर करना है 2011 के अकॉर्डिंग, ना कि 2022-23 के अकॉर्डिंग, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना है। जब तक अगला सेंसस नहीं आता है तब तक आंसर यही रहेगा। ओके, ये jpsc में क्वेश्चन आया था, दो क्वेश्चन आया हुआ था। तो भील है, Gond है और नंबर थ्री पे आता है Santhal, उसके बाद आता है Oraon, फिर आता है Munda. ये तो हो गया भारत की अगर बात करें तो, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें झारखंड के लिए तो झारखंड में सबसे ज्यादा जो जनसंख्या है ये किसका है? ये Santhal का है। Santhal के बाद किसका नंबर आता है? Oraon का। Oraon के बाद नंबर आता है Munda का, इसके बाद नंबर आता है Ho का, फिर Kharwar, लोहरा, Kharia, इस तरह से ये चलता रहता है। ओके, सबसे कम किसका है? सबसे कम जनसंख्या जो है ये किसका है? Khond का है। ओके, ये हो गया। आदिम जनजाति की बात करें तो सबसे ज्यादा किसका है? माल पहाड़िया का। ओके, और सबसे कम किसका है? सबसे कम जनसंख्या जो है किसका है? बिरजिया। बिरजिया होगा ना, बिरजिया का है। आदिम जनजाति की बात करें तो ये सब देखिए क्वेश्चन इसी से आएगा और सारे फैक्ट्स हैं, बहुत सारे क्वेश्चन क्रिएट हो जा रहे हैं इससे, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है। ओके, तो एक बार में ये याद होने वाला नहीं है, बार बार जो है आपको देखते रहना होगा। तो तीसरी जो सबसे बड़ी जनसंख्या है भारत की, वो अगर जनजाति की बात की जाए तो हो जाएगा Santhal, ऑप्शन बी। और झारखंड में इसका परसेंटेज कितना? झारखंड में इसका जो परसेंटेज है ये 31.9% है। किसमें? ये छियासी लाख पैंतालीस हजार बयालीस जो जनसंख्या है उसमें 31.9% Santhal है। इस चीज का ध्यान रखना है। ओके, झारखंड में सर्वाधिक जनसंख्या में से कौन सी जनजाति का है? झारखंड की बात करें तो Santhal हो जाएगा नंबर एक पे, नंबर दो पे क्या आता है? Oraon आता है, नंबर तीन पे क्या आता है? Munda आता है, और नंबर चार पे आता है Ho. तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। Santhal की जो जनसंख्या है ये 31.9% है। ओके, Oraon की जनसंख्या कितनी है?
मतलब सर एसटी में 31.9%, हाँ एसटी में देखना है, ऐसा नहीं कि इसमें आप देख लेंगे तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस, इसमें नहीं देखना है, देखना आपको छियासी लाख पैंतालीस हजार बयालीस में है, ठीक है, इसमें देखना है। और अगर इसमें आप देखेंगे, ठीक है, इसमें आप देखेंगे तो कैलकुलेट करना पड़ेगा, कैलकुलेट किया हुआ है नहीं, लेकिन जब भी पूछा जाएगा तो इसमें ही पूछा जाएगा। और इसमें जब भी क्वेश्चन किया जाएगा तो टोटल शेड्यूल्ड ट्राइब की जो जनसंख्या है मतलब 26.2% ये क्वेश्चन किया जाएगा। तो क्वेश्चन जहां तहां से नहीं पूछता है, एक पैटर्न होता है उसी पर एग्जामिनर चलता है, ठीक है, ये हो गया। Oraon की बात करें तो Oraon 19.8% है, Oraon जो है 19.8% है। और अगर Munda की बात करें तो 14.2% है। Ho जनजाति की बात करें तो जनसंख्या कितनी है, ये छियासी लाख वाला में इनका है 10.7%, 10.7%, ठीक है, ये हो गया। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट, संथालों को पश्चिम बंगाल में क्या कहा जाता है? संथालों को पश्चिम बंगाल में क्या कहा जाता है? देखिए पूरी तरह से ये आपको फ्रेश लेक्चर दिया जा रहा है, ऐसा नहीं कि ये मैंने पहले बता दिया वो पहले बता दिया, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, ठीक है। इसलिए आप इसका फायदा उठाइए और अच्छे से क्लास को सुनिए। और साइड में जो चलता है वो चलने दीजिए, उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस सब चल, इस, इसी तरह से चलता रहेगा। तो झारखंड में जनजातियों का जो प्रवेश हुआ है, मेनली ये जो एरिया है, ये वाला एरिया हमेशा यहाँ से ही हुआ है, ठीक है, इस एरिया से हमेशा प्रवेश हुआ है। अब Santhal जो है स्टार्टिंग में बसे थे इस एरिया में, स्टार्टिंग में इस एरिया में बसे हुए थे, हजारीबाग वाला जो क्षेत्र है यहाँ बसे हुए थे। फिर धीरे धीरे इनका पलायन हो जाता है किस क्षेत्र में, ये वाला जो क्षेत्र है, ये आप जानते हैं कि ये आ, क्या है, मालदा है, ये मुर्शिदाबाद है, ये वीरभूम है, ये पश्चिमी बर्धमान है, ओके, ये पुरुलिया है और ये झारग्राम है। तो ये वाला जो इलाका है यहाँ ये बस गए, ठीक है, यहाँ पर ये बस गए। अब समय के साथ क्या होता है कि जब ब्रिटिश यहाँ पर इस क्षेत्र में आए थे तो आपको पता है कि ये जो राजमहल पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर जो है पहाड़िया लोग रहते थे, पहाड़िया लोग जो कि Oraon के साथ ही आए थे, ठीक है, झारखंड में। तो Oraon इधर आ गए और जो पहाड़िया वो गंगा नदी के किनारे किनारे चलते हुए यहाँ आ गए। तो पहाड़ में रहते थे, खेती करते थे नहीं वो, ओके, जंगल के कलमुन खाकर जो है वो रहते थे। इनको चाहिए था खेती ब्रिटिश को। तो यहाँ पर जो Santhal रहते थे ये कृषक थे, किसान थे, तो इनको यहाँ बसाया गया दामिने को कह के, ठीक है, इनको यहाँ बसाया गया। तो जब इनको यहाँ बसाया जाता है, ओके, इनको जब यहाँ बसाया जाता है तो ये जो क्षेत्र है इनकी आबादी से भर जाता है और यही कारण है कि इसको Santhal परगना के नाम से जाना गया। तो जब ये बंगाल में थे, बंगाल में इनको सावतार बोला गया। क्या बोला गया? सावतार बोला गया। Santhal में जो विवाह होता है, विवाह को बोलते हैं बापला।
क्या बोलते हैं? बापला बोला जाता है। ओके, और नायक जो है बहुत जगह ये धार्मिक प्रधान आपको मिलते हैं देखने को, ये सब देखेंगे हम लोग। और ठाकुर जो है ये बोंगा का ही दूसरा नाम है ठाकुर। अब किस तरह का बोंगा ये डिपेंड करता है कि किस जनजाति के लिए हम लोग बात कर रहे हैं। तो फिलहाल ये आप जो है सावतार याद रखिएगा, ठीक है, ये जो सावतार है ये आप याद रखिएगा, ठीक है। इसी से जुड़ता हुआ एक और वर्ड है जिसका नाम है साकमचारी, जिसका नाम है साकमचारी। चलिए आप लोग मुझे बताइए कि साकमचारी क्या होता है। क्या आप खुद झारखंड का करंट अफेयर का क्लास स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि बाद में बहुत लोड पड़ जाएगा। देखिए चाहता तो बहुत कुछ हूँ सही, लेकिन ट्राई करता हूँ मैं, ठीक है। सूरज सर जब इसमें कंटेंट दे रहे थे तो दिक्कत नहीं हो रही थी, कोशिश उन्होंने किया, लेकिन ट्रेनिंग उनका जो शेड्यूल है ना, मॉर्निंग में फोर ए एम में वो उठते हैं और दिन भर शेड्यूल बिजी रहता है उनका, तो ट्रेनिंग के दौरान दिक्कत है, वरना वो सारा कंप्लीट करवा देते करंट अफेयर से संबंधित जितने भी लेक्चर्स हैं। ओके, तो ये जो साकमचारी है, जब आप पढ़ेंगे Munda जनजाति के लिए, तो Munda जनजाति में जो डिवोर्स होता है तो उसी को साकमचारी बोला जाता है, बिल्कुल सही। ओके, साकमचारी क्या है? Munda जनजाति में जो क्या बोलते हैं तलाक होता है उसी को साकमचारी बोला जाता है। इसका आंसर ऑप्शन सी सावतार हो जाएगा। ओके, ठीक है। झारखंड का करंट अफेयर्स चालू किए बट फिर से स्टार्ट कीजिए सर प्लीज। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, Santhal जनजाति इनमें से झारखंड के किस जिले में नहीं पाए जाते हैं? अब देखिए ये जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, या स्टार मार्क हो गया ना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे हर जनजाति के लिए आपको मेनली दो चीज ध्यान देना है, दो चीज का ध्यान ध्यान देना है कि इनकी जो एंट्री हुई है वो स्टार्टिंग में कहाँ हुई है, ओके, और अभी फिलहाल सबसे ज्यादा ये कहाँ रहते हैं, ये दो चीज देखना है। सबसे ज्यादा ये अभी कहाँ रहते हैं और इनकी जो एंट्री हुई थी वो कहाँ हुई थी। तो Santhal जनजाति शुरुआत से ये हजारीबाग क्षेत्र, चाय चंपा वाला याद है ना, चाय चंपा, चाय चंपा वाला क्षेत्र जो था यहाँ रहते थे। फिर यहाँ से इनका पलायन हो जाता है बंगाल के क्षेत्र में, वीरभूम के आसपास जो भी एरिया है, और वहां से फिर राजमहल पहाड़ी के आसपास इर्द गिर्द जो है ये बस जाते हैं ब्रिटिश के कारण, ब्रिटिश के कहने पर। ओके, तो ये दो चीज इंपॉर्टेंट होता है। फिलहाल कॉमन वाला जो होता है एवरेज वो इंपॉर्टेंट नहीं होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर इसमें से कोई एक आंसर करना होगा तो क्या आंसर हो जाएगा? नहीं, कोई सटीक आंसर नहीं आएगा, इसलिए क्योंकि चतरा, हजारीबाग, रामगढ़ ये सभी जो है हजारीबाग वाला ही क्षेत्र था। ओके, तो इसलिए इसमें से कुछ खास नहीं होगा। फिर भी रामगढ़ आप आंसर कर सकते हैं, रामगढ़ जो है ये थोड़ा कुछ ज्यादा साउथ में हो जा रहा है। ओके।
ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, रामगढ़ वैसे आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट, Santhal जनजाति का संबंध इनमें से किस भाषा से है? अच्छा, भाषा वाला भी इंपॉर्टेंट है, तो भाषा वाला मैं अलग करवाऊंगा, इसमें बस आप फिलहाल के लिए याद कर लीजिए, ठीक है। भाषा वाला जो है अलग से करवाया जाएगा और उसमें जब लैंग्वेज करवाया जाएगा, वो साहित्य का चैप्टर जब करेंगे तब तो करवाया जाएगा, और लैंग्वेज में फिर अलग अलग ट्राइब्स में जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो बताया जाएगा। जैसे कि अभी जानुम सिंह के लिए जो बुक है वो शिष्ट काव्य है, वो भी इंपॉर्टेंट हो गया है, तो इस तरह के बुक्स जो है करंट अफेयर से संबंधित बुक्स को भी बताया जाएगा। ओके, तो आप ये याद रखिए कि इनका अगर भाषा के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ऑस्ट्रो एशियाटिक सोसाइटी से जुड़ा हुआ है, सॉरी सोसाइटी नहीं समूह से। ओके, ऑप्शन डी हो जाएगा, इस चीज का ध्यान रखना है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट, संथालों के संस्थापक किनको माना जाता है? तो बोकारो जो जगह है, बोकारो में गोमिया नाम का एक जगह है, बोकारो में जो गोमिया नाम का जगह है तो है यहाँ पर क्या, यहाँ पर एक पहाड़ है, ये जो पहाड़ है इसी पहाड़ में लुगुबुरु घंटाबाड़ी जो है धोरम द्वार बोलते हैं। संथालों के लिए सबसे बड़ा तीर्थ स्थल यही है। ओके, और यहाँ पर क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन भी होता है संथालों के लिए। ओके, तो बहुत ही ये बड़ा तीर्थ स्थल है, कहाँ ये बोकारो गोमिया में है और इन्हीं से संबंधित है ये लुगुबुरु से, तो इनके जो संस्थापक माने जाते हैं ये लुगुबुरु माने जाते हैं। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा। Santhal का जो लैंग्वेज है संथाली, वैसे देखिए इस तरह से लिखना चाहिए संताली, है ना, इस तरह से लिखना चाहिए। तो इनकी जो भाषा है, ये जो सं, संताली भाषा है नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट 2003 के अकॉर्डिंग ऐड किया गया है एट्थ शेड्यूल में, और 2004 में ये ऐड हुआ था, अमेंडमेंट ये वाला है। ओके, तो चार लैंग्वेज को ऐड किया गया था, संताली था, बोडो था, डोगरी था और मैथिली था, ये चार लैंग्वेज है। तो ये जो लैंग्वेज है इसके लिए, इसको लिखने के लिए जिस लिपि का इस्तेमाल किया जाता है इसको बोलते हैं ओल चिकी लिपि। क्या बोलते हैं? ओल चिकी लिपि, ठीक है। तो ये जो लिपि है इसको किसने डेवलप किया है? इसको डेवलप किया है रघुनाथ मुर्मू ने। ओके, 1940 के आसपास का समय था, तो रघुनाथ मुर्मू के द्वारा जो है डेवलप किया गया है, ठीक है, ये हो गया। और ये जो है आंदोलनकारी रहे हैं, ताना भगत से संबंधित रहे हैं, इसका आंसर ऑप्शन सी लुगुबुरु हो जाएगा। नेक्स्ट, Santhal जनजाति में कुल कितने गोत्र पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर सेवन, कुल कितने गोत्र पाए जाते हैं? तो यहाँ पर गोत्र जो होता है इसमें एक चीज आपको याद रखना है कि जितने भी ट्राइब्स हैं किसी में भी समगोत्रीय विवाह जो है अलाउड नहीं है, समगोत्रीय विवाह जो है ये वर्जित है, ये आपको याद रखना है। और इसमें Santhal के लिए आपको 12 गोत्र जो है याद रखना होगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट ट्राइब है, ठीक है। इसमें लैंग्वेज भी इंपॉर्टेंट है और इनके जो कल्चर है वो भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो 12 गोत्र है, ये 12 गोत्र आपको याद होना चाहिए।
ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है। अब ये जो बारह गोत्र है, तो बारह गोत्र में स्टार्टिंग में सात गोत्र हुआ करता था, स्टार्टिंग में जो है सात गोत्र हुआ करता था, फिर पांच जो है बाद में ऐड हुआ, पांच जो है बाद में ऐड हुआ। ओके ओके, तो ये जो गोत्र हैं ये कौन कौन से हैं यहाँ पर हम लोग देखते हैं। इसके जो चार वर्ण हैं वो पहले आप याद कर लीजिए। चार वर्ण जो है, एक है किस्कू, ओके किस्कू हो गया, फिर मुर्मू हो गया, फिर सोरेन हो गया, मरांडी, मरांडी को ही मरूडी कहीं कहीं लिखा जाता है। चार तो यहीं पर हो गया। अब चार मैंने अलग से क्यों लिखा है, क्योंकि ये जो Santhal जनजाति है इनको चार वर्ण में डिवाइड किया जाता है और वर्ण को ही हड बोला जाता है। तो ये जो चार हड चार वर्ण है ये किस्कू, मुर्मू, सोरेन, मरांडी है। इसमें जो किस्कू होते हैं ये राजा माने जाते हैं, ओके। जो सोरेन होते हैं ये सिपाही माने जाते हैं, ये सिपाही माने जाते हैं। जो मुर्मू होते हैं ये पुजारी माने जाते हैं, ये पुजारी माने जाते हैं। और जो मरूडी होते हैं या मरांडी जो होते हैं ये किसान माने जाते हैं। तो चार तो यहीं पर याद हो गया, ओके। अब इसके बाद जो आठ बच रहा है वो कौन कौन सा है, इसके बाद जो आठ बच रहा है वो कौन कौन सा है, देखिए किस्कू, फिर मरांडी, सोरेन, मुर्मू, ये चार यहीं पर हो गया। उसके बाद आपने हमेशा नाम सुना ही होगा, ठीक है, जैसे हांसदा हो गए, हांसदा, रमेश हांसदा याद है ना, हांसदा हो गए, ठीक है। फिर चोंडे हो गया, ओके, फिर हेम्ब्रम, इन सब गोत्र में मेरे फ्रेंड्स हैं, ओके। हेम्ब्रम हो गया, टुड्डू हो गया, ओके, फिर बास्के है, पौड़िया हो गया, Bedia हो गया, ओके, और बेसरा हो गया, ठीक है, बेसरा हो गया। तो ये बारह गोत्र आपको याद रहना चाहिए, यही इंपॉर्टेंट है। देखिए किसी भी ट्राइब के गोत्र को मैंने नहीं कहा है कि आप उसको याद कीजिए, लेकिन Santhal वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आप याद करते रहिएगा, लिखते रहिएगा, याद हो जाएगा। जब आप प्रखंड याद कर सकते हैं, अनुमंडल याद कर सकते हैं, विधानसभा याद कर सकते हैं, तो गोत्र भी याद कर सकते हैं।
ओके, तो यहाँ पर Santhal में जो गोत्र पाए जाते हैं वो कितने पाए जाते हैं? बारह पाए जाते हैं। नेक्स्ट, संथालों की जो भाषा है तो उसको लिखने के लिए जिस लिपि का इस्तेमाल करते हैं उसको ओलचिकी लिपि कहते हैं। तो ओलचिकी लिपि का आविष्कार किसने किया था? ये किया था रघुनाथ मुर्मू ने। ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, रघुनाथ मुर्मू ने जो है इसको स्टैब्लिश किया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में किस वर्ष संथाली भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था? 2003 और 2004 में हमेशा आप कंफ्यूज करेंगे, तो याद रखना इसमें क्या है कि नाइनटी, नाइनटी सेकेंड अमेंडमेंट 2003, ये अमेंडमेंट है, ठीक है, इसके तहत एट्थ शेड्यूल में ऐड किया गया, लेकिन ऐड करने का जो प्रोसेस है वो कब कंप्लीट हुआ था? ये 2004 में कंप्लीट हुआ था, मतलब 2004 में ऐड हुआ था। ओके, अगर अमेंडमेंट का वर्ष पूछेगा 2003 और अगर ऐड कब किया गया ये पूछेगा 2004। अब यहाँ पर अगर दोनों में से कोई एक है आंसर में तो आप उसको बेहिचक आंसर कीजिए, लेकिन दोनों है यहाँ पर और क्वेश्चन पूछ रहा है वर्ष वाला तो 2004 हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ऑप्शन डी 2004 हो जाएगा। ओके, इसके बाद जो हड होता है, आपने अभी देखा 12 गोत्र, तो 12 गोत्र में चार आप याद कर लीजिए, वही हो जाएगा हड। ओके, कौन कौन सा है इसमें? जो है किस्कू है जो कि राजा के समान होता है, फिर सोरेन है जो कि सिपाही के समान होता है, मरांडी या फिर मरूडी ये जो है ये किसान के समान होता है, और मुर्मू जो है ये पुजारी के समान होता है। ठीक है, पुजारी के समान होता है। तो यहाँ पर ये जो मरोडी हड है ये किसके लिए रिप्रेजेंट, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? किसान को, मतलब कृषक, राजा कृषक, सॉरी राजा जो हो गया ये किसको, पुजारी जो हो गया मुर्मू, और ये सेवादार नहीं, यहाँ पर सिपाही होना चाहिए, तो जो सिपाही हैं ये सोरेन को रिप्रेजेंट करता है। इसका आंसर ऑप्शन डी कृषक हो जाएगा। क्लियर, ये कृषक हो जाएगा। संथाली भाषा को नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट द्वारा भारत के संविधान की किस अनुसूची में शामिल किया गया? तो जो लैंग्वेज होता है, लैंग्वेज कहाँ ऐड किया जाता है? लैंग्वेज जो है एट्थ शेड्यूल में ऐड किया जाता है, लैंग्वेज एट्थ शेड्यूल में ऐड किया जाता है। और जब ये ऐड किया गया था 2003 का जो अमेंडमेंट है, तो आपको चार भाषा याद रखना है। एक जो है संथाली भाषा है, फिर बोडो हो गया, ओके बोडो हो गया, डोगरी, डोगरी जो जम्मू कश्मीर की भाषा है डोगरी हो गया, इसके बाद मैथिली, ओके मैथिली उत्तरी बिहार की जो भाषा है, जैसे दरभंगा वाला क्षेत्र हो गया है ना, मिथिलांचल वगैरह जो एरिया माना जाता है मैथिली, ये हो गया। तो ये आठवीं अनुसूची में ऐड किया गया, ठीक है, आठवीं अनुसूची में ऐड किया गया, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। देखिए अभी क्या है ना कि आप देख पा रहे हो कि ज्यादा मैंने कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया है टॉपिक को, धीरे धीरे कुछ कुछ टॉपिक को क्लियर मैं कर रहा हूँ, मतलब ट्राइब्स में। ऐसा नहीं कि सब एक साथ मैं बता रहा हूँ, सब एक साथ बताने से मेरा ही समय बचेगा लेकिन आपको याद नहीं हो पाएगा, है ना। इतना ही बता रहा हूँ कि आप अच्छे से, आपको लगेगा कि सिलेबस कम है और धीरे धीरे मैं बढ़ाता चलूंगा इस सिलेबस को और आप याद भी करते चले जाएंगे। काफ़ी अच्छे से सिस्टमेटिक वे से हम लोग पढ़ेंगे। ओके, 2003 में लागू नहीं, 2003 में अमेंडमेंट हुआ था, 2004 में ऐड किया गया था किशोर किसार किशोर। ओके, आठवीं। नेक्स्ट, Santhal जनजाति में कुल कितने विवाह का प्रकार है? तो विवाह जो होता है बापला बोला जाता है, इसको क्या बोला जाता है? बापला बोला जाता है। ओके, अलग अलग तरह के जो है बापला पाए जाते हैं सभी ट्राइब्स में, लेकिन जो मीनिंग निकलता है वो लगभग सब में सेम निकलता है। नाम अलग अलग हो जाते हैं, नाम जो है अलग अलग हो जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें अरेंज मैरिज होता है, इसमें जो है अरेंज मैरिज होता है। अब नाम अलग अलग है, जैसे कि जब हम लोग संथाली की बात करेंगे तो इसमें आ जाएगा सदाई बापला, जिसको किरिंग बापला बोलते हैं। जब Munda की बात करेंगे तो आयोजित विवाह हो जाएगा। ओके, ये अरेंज मैरिज का टाइप है। और इसमें जो वधु मूल्य होता है, वधु मूल्य का भी नाम अलग अलग है, जैसे संथाली में पोन बोलते हैं, ठीक ना, तो वधु मूल्य देना पड़ता है। फिर होता है लव मैरिज। तो लव मैरिज में क्या है कि एक होता है एक तरफा प्यार और एक दोनों तरफ वाला हो गया। तो एक तरफा वाला में हट विवाह हो गया, हरण विवाह हो गया, ये सब आता है। ओके, और जो दोनों वाला में तो बहादुर वाला आ गया, मतलब दोनों चल गए, जंगल चले गए, तो ये सब आता है। एक कैटेगरी ये हो गया। एक कैटेगरी होता है सेवा। तो सेवा वाला में क्या है कि जो घर जमाई है, घर जमाई भी सेवा विवाह का ही एक टाइप है। ओके, मतलब ये चला जाएगा अपने ससुराल में, वहीं पर रहेगा। अब वहां रहता है दो तरह का, एक तो कुछ समय के बाद वापस आ जाएगा और एक वहीं पर रह, रह जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है। तो ये सेवा विवाह का टाइप है। ओके, अब इसी में कुछ कुछ अलग अलग मॉडिफिकेशन आप देखेंगे, मैं अभी बता रहा हूं, आप समझने की कोशिश कीजिएगा। ओके, यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को मैं क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। ट्वेल्व को मैं जो है क्लियर कर रहा हूँ, इसको आप समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए इसमें एक मिनट, जैसे आप ये जान रहे हैं कि Santhal में जो विवाह होता है ये बापला होता है, ठीक है, ये होता है बापला। ओके, अब लव मैरिज जो है, लव मैरिज पहले नहीं, पहले अरेंज वाला में आना है हम लोगों को, arrange marriage. Okay, arrange marriage. तो इसमें क्या है, नहीं मैं नहीं आता हूं ट्राइबल कम्युनिटी से, आता तो और अच्छे से बताता आपको, प्रैक्टिकल चीज है ना, लेकिन फिर भी मेरा जो क्षेत्र है वो गिरिडीह का क्षेत्र है, तो काफ़ी कुछ मैंने देखा है, अभी भी होता है, ऐसा नहीं है।
अरेंज मैरिज, तो इसमें क्या है कि Santhal की बात की जाए तो Santhal में अरेंज मैरिज को क्या बोलते हैं? Santhal में जो अरेंज मैरिज को बोला जाता है, एक तो किरिंग बापला आप याद कर सकते हैं, ठीक है, और इसी को सादाई बापला भी कहा जाता है, सादाई बापला भी कहा जाता है। तो इसमें होता क्या है, जैसे लड़का पक्ष है, वर पक्ष है और लड़की पक्ष है, तो इसके पेरेंट्स एक दूसरे के घर जाएंगे और लड़का लड़की को पसंद करते हैं, ठीक है। एक रिक्वेस्ट है, क्या रिक्वेस्ट है? तो एक दूसरे को पसंद करते हैं। तो यहां पर क्या है कि वधु मूल्य, वधु मूल्य जो है ये अनिवार्य होता है, वधु मूल्य, वधु मूल्य जो है ये अनिवार्य होता है, ये देना ही पड़ेगा। वधु मूल्य, वधु मूल्य क्या होता है? वर पक्ष वधु पक्ष को कुछ ना कुछ किरिंग बापला अगुआ वाला शादी नहीं, नहीं वो, अच्छा हाँ मीडिएटर ना, मीडिएटर, हाँ हाँ ठीक ठीक, मुझे कुछ और लगा, मीडिएटर वाला, हाँ वही है, मीडिएटर के माध्यम से होता है, लेकिन पेरेंट्स इसमें जाते हैं, लड़का लड़की जो है एक दूसरे के घर नहीं जाते हैं देखने के लिए। यही हो गया, ये वधु मूल्य इसमें इंपॉर्टेंट होता है, ये देना ही देना होता है, इस चीज का ध्यान रखना है। ओके, ये हो गया किरिंग या फिर सादाई बापला, किरिंग या फिर सदाई बापला। इसी से मिलता जुलता नाम है जिसको बोलते हैं किरिंग जवाई, किरिंग जवाई बापला। तो किरिंग जवाई बापला क्या होता है, इसमें क्या होता है कि आ, लड़की जो है गर्भवती है, फिर शादी किसी और लड़के से करवाया जाता है, तो वो किरिंग जवाई बापला होता है। ओके, ये किरिंग जवाई बापला होता है। तो थोड़ा सा डिफर कर रहा है वर्ड, ध्यान देना, ऐसा नहीं कि इसको इसमें आंसर कर देना, ठीक ना। किरिंग जवाई बापला अलग होता है और किरिंग या फिर सादाई बापला अलग होता है। ये हो गया। इसके बाद ये एक हो गया अरेंज में, अरेंज वाला हो गया, ठीक है, अरेंज वाला हो गया जो कि किरिंग होता है। फिर इसमें एक होता है टुनकी, टुनकी दिपिल बापला। तो टुनकी दिपिल बापला जो होता है, गिरिडीह से मैं कहां से हूं, गिरिडीह से जो फेमस इलाका वो बता रहा हूँ, श्रीरामपुर नाम का जगह है, गादी श्रीरामपुर, उसी एरिया से आता हूं मैं। ओके, अच्छा यहां ध्यान दीजिए, और समय है ना आपके पास, लगभग एक घंटा क्लास चलेगा, ठीक है, और क्योंकि रिवाइज करना है ना पूरा, और जरूरी भी है, जब तक आप पूरा रिवाइज करते हुए नहीं चलेंगे इसको आगे नहीं समझ पाएंगे। तो टुनकी दिपिन बापला जो है ये होता क्या है, इसमें क्या होता है देखिए, अभी आपको बताया गया वधु मूल्य, वधु मूल्य ये जो है, अगर हम लोग अरेंज मैरिज की बात करें तो अरेंज मैरिज में ये देना ही देना होता है वधु मूल्य, मतलब वधु वर पक्ष जो है ये वधु पक्ष को देगा, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है। लेकिन सपोज अगर कोई लड़का पक्ष है, इसके पास पैसे नहीं है या फिर उतना सक्षम नहीं है कि ये जो है वधु मूल्य दे सके, ये भी हो सकता है। दूसरा क्या है, इसमें ध्यान देना है, अगर ऐसा है तो ये चला जाएगा कहाँ, ये चला जाएगा, स्विच कर जाएगा सेवा विवाह में, या फिर एक और इसमें तरीका है जिसको बोलते हैं गोलाइटी विवाह, ठीक है, जिसको बोलते हैं गोलाइटी विवाह। आप समझ रहे होंगे मैं जो कहना चाह रहा हूं, थोड़ा टर्म्स में ध्यान दीजिएगा, ठीक है, इधर उधर ध्यान करेंगे तो फिर स्किप हो जाएगा। मैंने ये कहा कि वधु मूल्य अरेंज मैरिज में देना ही होता है, ओके, ये कंपलसरी है। लेकिन कुछ ऐसे घर होंगे, कुछ ऐसे परिवार होंगे जिनके जो सक्षम नहीं होंगे वधु मूल्य देने के लिए, तो उनके पास ये ऑप्शन रहता है कि वो गोलाइटी विवाह में कन्वर्ट, मतलब कि स्विच कर जाएं। इसमें क्या होता है कि एक घर से लड़का जाएगा, ओके, और लड़की भी जाएगी उसी घर में, उसी तरह से दूसरे घर से लड़का और लड़की का मतलब विनिमय विवाह जो होता है, ठीक है, ये हो गया, ओके। एक गोलाइटी, इसमें वधु मूल्य नहीं देना पड़ता है। दूसरा सेवा हो गया, जाके ससुराल के पास रहेंगे, सास ससुर की सेवा करेंगे, बेटे की तरह जो है काम करेंगे, तो ये सेवा हो गया, इसमें भी वधु मूल्य नहीं देना पड़ता है, ये हो गया। दूसरा ये है, आपको ये ध्यान देना है कि जो अरेंज मैरिज होता है, किरिंग बापला जो सदाई बापला होता है, तो उसमें वर पक्ष बारात जाता है, ठीक है, बारात जाता है, तो बारात का जितना भी खर्च है, ये खर्च कौन उठाता है, ये खर्च उठाता है वर पक्ष, है ना, वर पक्ष उठाता है। अब अगर कोई वर पक्ष इतना सक्षम नहीं है कि इतना सारा खर्चा उठा पाए, तो उसके पास एक ऑप्शन रहता है। क्या ऑप्शन रहता है कि वो बारात ना जाए। तो क्या करेगा, बारात नहीं जाएगा तो वो क्या करेगा, वधू को अपने घर ले आएगा और घर लाकर जो सिंदूर दान की प्रक्रिया है, मतलब शादी करने की जो प्रक्रिया है, वो घर में ही की जाएगी। इससे ये होगा कि बारात का तामझाम नहीं होगा, खर्चा नहीं होगा, ओके। तो ये सब क्यों किया जा रहा है, ये सब वधु मूल्य से बचने के लिए किया जा रहा है। एक ये रीजन गोलाइटी सेवा का हो गया, और बारात का जो खर्च है उससे उससे बचने के लिए ये वाला किया जा रहा है, ठीक है। तो कंसेप्ट आपको याद रखना, फैक्ट्स अपने आप याद हो जाएगा। तो यही है टुनकी दिपिल बापला। क्या है ये, इसमें बारात से खर्च के, बारात के खर्च से बचने के लिए वधू को अपने घर लाया जाता है और सिंदूर दान किया जाता है, ठीक है। सर क्या आप ऑफलाइन क्लास लेंगे? नहीं, अभी फिलहाल कोई चांस नहीं है, ठीक है। ये हो गया टुनकी दिपिन बापला, समझ आ रहा होगा। अब इसी में गोलाइटी भी क्लियर हो गया ना। गोलाइटी क्या है, गोलाइटी अरेंज मैरिज का ही टाइप है, लेकिन इसमें क्या है कि एक घर से लड़का जाएगा बारात, ओके, उसी घर से एक और लड़का आएगा इस घर में बारात लेके, तो ये हो गया, मतलब यहां से लड़की की विदाई हो रही है और यहां से लड़की की विदाई हो रही है, यहां से लड़का जा रहा है बारात, यहां से लड़का जा रहा है बारात, इसी को बोलते हैं गोलाइट, गोलाइटी बापला या गोलट विवाह बोलते हैं इसको, ठीक है। ये हो गया।
तीसरे में आते हैं, तीसरा टाइप में आते हैं। तीसरा है धरदी बोलते हैं या घरदी बोलते हैं, ठीक है, घरदी जवाई बापला। अब ये क्या है, ये जो है सेवा विवाह का टाइप है। क्या है ये? सेवा विवाह का टाइप है। तो मैंने बताया था कि सेवा विवाह का टाइप जो है ये किस लिए काम में आता है, कब ये किया जाता है। ओके, मैं पटना से ले रहा हूं क्लास में, अभी पटना में हूं, पटना में मेरा थीसिस का काम चल रहा है, मैं पटना में हूँ। ओके, यहीं से सारे क्लासेस होते हैं। और सूरज सर हजारीबाग में है, हजारीबाग में उनका ट्रेनिंग चल रहा है। तो सेवा विवाह में क्या होता है, देखिए सेवा विवाह को पहले आप समझ लीजिए, ठीक है, सेवा विवाह को आप समझ लीजिए, उसके बाद ही जो है आप क्लियर हो पाएंगे। एक मिनट, ठीक है, देखिए सेवा विवाह में क्या होता है, एक होता है कि आप पूरी तरह से घर जमाई बन गए, मतलब कि हमेशा आप उसी घर में रहेंगे, एक ही हो गया। दूसरा ये है कि आप घर जमाई बनते हैं लेकिन कुछ समय के लिए उस घर में रहते हैं, मतलब जो सास ससुर का घर है। उसके बाद क्या होता है कि आपको अलग से एक प्रॉपर्टी प्रोवाइड किया जाता है, जमीन प्रोवाइड किया जाता है, उसके मालिक आप खुद रहेंगे और आपका अपना घर होगा, लेकिन आपको अपने ससुराल के पास ही बसाया जाएगा। ओके, तो ये एक टाइप हो गया। तीसरा टाइप होता है कि आपके पास वधु मूल्य नहीं है, आप क्या है कि कुछ समय के लिए घर में जमाई बन गए, कितने समय के लिए, वधु मूल्य का जो वैल्यू होगा उसी के अकॉर्डिंग बातचीत किया जाएगा, समझौता किया जाएगा, और जो है फिर यहां पर मतलब कि वो ससुराल में रहेंगे और जब वधु मूल्य का वैल्यू उस समय के अकॉर्डिंग कंप्लीट करवा दिया जाएगा, फिर ये वापस अपने घर आ जाएगा। तो ये तीन टाइप है सेवा विवाह का, इसको आप याद रखिएगा। ओके, क्या क्या लिखा हुआ है इतना लंबा लंबा, घरदी जवाई बापला, ये जमाई राजा टाइप, हाँ ठीक है, उसी का सेवा विवाह का ही टाइप है, मैं वही बता रहा था। गाइड तो मैं कर ही रहा हूं ना विक्रम। एक दिन अपने बारे में वीडियो बना दीजिए, बहुत क्वेश्चन का आंसर देना पड़ता है, बताता तो रहता हूं मैं। ओके, तो ये सेवा विवाह का टाइप है। उसी में से एक आता है धरदी जवाई बापला। तो इसमें क्या है कि ये जो मैंने बताया ना जमाई वाला, ये आ जाता है, इसी को बोलते हैं धरदी जवाई बापला। ये हो गया। देखिए ये Santhal को मैं इतना समय दे रहा हूं ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ये चारों ट्राइब्स मैं जो पढ़ाने वाला हूँ ये इंपॉर्टेंट है, इस चीज का ध्यान रखना है। धरदी जवाई बापला हो गया, ओके, ये हो गया। इसके बाद और क्या आता है, धरती जवाई बापला हो गया। फिर एक आता है अपगीर बापला, अपगीर बापला आता है। तो अपगीर बापला क्या होता है, आप जब पढ़ेंगे मांझी शासन व्यवस्था तो उसमें देखेंगे कि मांझी का जो हेड, मांझी परगना जो शासन व्यवस्था उसमें गांव का जो हेड होता है वो मांझी कहलाता है। और इसके दो असिस्टेंट होते हैं, उसमें से एक असिस्टेंट एक प्रमाणिक होता है, प्राणिक बोलते हैं, और एक असिस्टेंट होता है जोग मांझी, एक होता है जोग मांझी। तो ये जो जोग मांझी मांझी का असिस्टेंट है, इसके पास विवाह संबंधी कार्य भी होते हैं, सारे काम विवाह संबंधी सारे कार्य इन्हीं के द्वारा किया जाता है। ओके, अब सपोज लड़का लड़की है, दोनों में प्रेम हो गया, दोनों शादी करना चाहते हैं, तो वो जो है जोग मांझी के पास चले जाएंगे और बोलेंगे कि ऐसी ऐसी बात है। जोग मांझी को लगेगा नहीं ठीक है शादी करवाना चाहिए, तो फिर ये बात आगे बढ़वाएगा। तो ये अपगीर बापला हो गया, पंचायत की सहमति से जो है शादी करवाया जाएगा। मतलब ये क्या हो गया, ये लव मैरिज का टाइप हो गया, दोनों तरफ से जो हो रहा है ये हो गया, ठीक है। फिर एक होता है इतुत बापला। तो इतुत बापला क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें क्या है कि ये भी लव मैरिज का ही टाइप है, ठीक है, आप समझिए इसको, लव मैरिज का टाइप ये भी है और अपगीर भी था, दोनों में डिफरेंस क्या है, इसमें दोनों तरफ से था और इतुत में क्या है कि दोनों तरफ जो है, है दोनों तरफ से प्यार है। अब होता यह है कि इसमें कितना आसानी से शादी हो गया पगीर में, जोग मांझी को बोला, इन्होंने शादी करवा दिया। इतुत में जो है बात आगे नहीं बढ़ रही है, इतुत में जो है आ, बात आगे नहीं बढ़ रही है। तो फिर क्या होता है कि किसी भी अवसर में, कोई भी खास अवसर है, उस अवसर में क्या होता है कि लड़का जो है लड़की के मांग में सिंदूर भर देता है, तो फिर बात आगे बढ़ानी पड़ती है, शादी करवानी पड़ती है, शादी तो हो ही गया है। तो ये इतुत बापला है, ये क्या हो गया इतुत, ये लव मैरिज का ही टाइप हो गया, ठीक है, ये हो गया। फिर एक होता है लव मैरिज का ही टाइप है जिसमें अगर हम लोग बोलें हट विवाह, एक होता है हट विवाह, तो ये क्या है, ये इसी का ही टाइप है ना हट विवाह। तो हट में क्या होता है कि जैसे लड़की है, ठीक है, लड़की है, अब किसी लड़के से प्रेम हो गया है, ये शादी करना चाहती है, लड़का तैयार नहीं है, इसके पास ऑप्शन है, क्या कर, क्या करेगी ये, ये ससुराल चली जाएगी, ससुराल बना नहीं है, जबरदस्ती चली जाएगी और वहीं पर रहना खाना काम करेगी, सब कुछ करेगी, ठीक है, सारा काम सेवा सत्कार करेगी। अब सास ससुर मार पीट रहा है, इसको भगा रहा है, लेकिन ये भाग नहीं रही है, सारी पीड़ा को सह रही है, है ना, क्यों? क्योंकि शादी करना है, तो बाद में पंचायत की सहमति से ही शादी करवा दिया जाता है। यही है हट विवाह। और इसी को Santhal में क्या बोला जाता है, इसी को बोलते हैं निर्बोलक विवाह, इसी को बोलते हैं निर्बोलक विवाह, ठीक है, ये चीज हो गया। एक लव मैरिज का टाइप मैंने बताया आपको अपगीर। तो अपगीर में क्या है, देखिए कितने अच्छे हैं वो लोग कपल कि पंचायत के पास गए, जोग मांझी को मना लिया, शादी हो गई। दूसरा क्या था मैंने बताया इतुत। इतुत में क्या हुआ कि लड़की शादी करना चाहती है लड़का से, लेकिन घर वाले तैयार नहीं है, तो लड़का को समझाया जाता है, लड़की कुछ प्लान करके बोलेगी और मौके के तलाश में दोनों रहते हैं। फिर क्या होता है कि लड़का लड़की के मांग में सिंदूर भर देता है, इतुत हो गया। फिर एक होता है निर्बोलक होता है, निर्बोलक में क्या है लड़का ही तैयार नहीं है तो लड़की क्या बोलेगी, तैयार कैसे नहीं रहोगे, मैं तुम्हारे घर में आ जाती हूँ, है ना। तो फिर घर में आ जाने के बाद ये सारा मतलब जो बहू का सेवा है, काम वगैरह सब कुछ जो है, सास ससुर की सेवा करेगी, अच्छे से रहेगी, है ना। अब मार पीट रहा है, जो भी हो रहा है सब कुछ ये चलता रहेगा और बाद में शादी करवा दी जाती है। ये हो गया निर्बोलक विवाह हो गया। एक टाइप क्या है कि ये दोनों तरफ से रहेगा लेकिन दोनों भाग जाते हैं गांव से और बाद में फिर आते हैं, बाद में फिर आएंगे, तो फिर ये बहादुर कहलाता है। ये जो है बहादुर, ये सभी क्या है, ये सभी एक कैटेगरी का है, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है। ओके, सब आइडिया ना ले ले इससे। हाँ, तो ये हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या है कि ये लव मैरिज वाला ही एक टाइप होता है जिसको बोलते हैं राजा राजी बोलते हैं, है ना, राजा राजी, ये इसी का दो, दोनों तरफा वाला हो गया। ये सभी एक कैटेगरी का, एक साथ मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, इसमें जो है अगर किसी की शादी हो चुकी है, ठीक है, किसी की शादी हो चुकी है लेकिन किसी कारणवश उनको दोबारा शादी करनी पड़ रही है। अब कोई भी रीजन हो सकता है, रीजन हो सकता है कि डिवोर्स हुआ हो, रीजन हो सकता है कि जो पति या फिर पत्नी है उनका डेथ हो गया हो, तो दोनों ही केस में पुनर्विवाह जो है ये हो सकता है, संभव है। तो पुनर्विवाह जो होता है Santhal में, इसको बोलते हैं सांगा बापला। क्या बोलते हैं? सांगा बापला। और इसमें वधु मूल्य नहीं देना पड़ता है, और जब डिवोर्स होता है तो सारा वधु मूल्य लौटाना पड़ेगा। ओके, यही है इसमें बापला वगैरह, ठीक है। तो टोटल मेनली जो है ग्यारह तरह का जो है बापला पाया जाता है Santhal में। ओके, बहुत कुछ मैंने बताया, इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने बताया, वरना मैं चाहता तो स्किप कर सकता था। इनमें से सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है? अब अगर Santhal की बात करें तो Santhal में जो सबसे फेमस है वो है किरिंग बापला। अब देखिए मैंने अलग से बताया, अब आप इससे फैमिलियर हैं, आप इसको समझ पा रहे होंगे, है ना। किरिंग बापला क्या है? अरेंज मैरिज है, सबसे ज्यादा फेमस। लेकिन वहीं अगर किरिंग जमाई बोला जाए तो ये कौन सा विवाह है? इसमें लड़की गर्भवती रहती है और लड़के से शादी करवाया जाता है किसी दूसरे लड़के से, ओके, उन्हीं के सहमति के लड़के से के सहमति के अनुसार, तो ये अलग हो गया। Gorait क्या है कि बारात का जो आ, आ, ये क्या है, विनिमय विवाह है, ठीक है, ये जो है विनिमय विवाह है, मतलब कि एक घर से लड़का लड़की दोनों जाएगा। टुनकी दिपिल बापला क्या है? टुनकी दिपिल बापला इसमें क्या होता है कि कन्या को घर में लाकर जो है सिंदूरदान किया जाता है, ये टुनकी दिपिल बापला हो गया। तो बारात के खर्च को कम करने के लिए, वधु मूल्य से बचने के लिए, ठीक है, ये हो गया। तो सबसे फेमस जो होता है वो किरिंग होता है। संथालों में जो वर पक्ष है वो जो वधु मूल्य देते हैं, अगर Santhal की बात की जाए, देखिए अलग अलग होता है। जैसे कि आप देखेंगे सौरिया में, सौरिया पहाड़िया या फिर Karmali देखेंगे, ठीक है, या फिर Korwa देखेंगे तो उसमें वधु मूल्य को क्या बोला जाता है? वधु मूल्य को पोन बोला जाता है, वधु मूल्य को पोन बोला जाता है। अलग अलग किसी में गोनोंग टका बोला जाता है तो इसमें संथाली में Santhal में पोन बोला जाता है। ये ऑप्शन सी हो गया, ठीक है, ऑप्शन सी हो गया। ओके, और ये गोटुल, गोटुल नहीं होता, ये घोटुल होता है, घोटुल होता है। और ये युवागिरी है, ठीक है, युवागिरी जहां पर बच्चों को अपने से संबंधित जो कल्चर है वो सिखाए जाते हैं, ये पोन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, Santhal जनजाति में मांझी किनको कहा जाता है? तो Santhal जनजाति में गांव होता है, ओके, गांव का जो हेड होता है जिसके पास प्रशासनिक पावर होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं मांझी। अब मांझी का दो असिस्टेंट है, एक है जोग मांझी और एक है, एक है जोग मांझी और एक है प्रमाणिक, एक है प्रमाणिक, ठीक है। तो जो जोग मांझी है ये युवा संबंधी कार्य को देखेगा, मांझी के एब्सेंस में काम भी करेगा, मतलब हेड वाला काम करेगा। ओके, प्रमाणिक जो है ये भी मांझी के एब्सेंस में ही काम करेगा, लेकिन दोनों में से जो युवा संबंधी कार्य है वो जोग मांझी करेगा, खासकर विवाह संबंधी, विवाह संबंधी कार्य को जोग मांझी देखता है। ये हो गया, ठीक है। तो जो मांझी होता है वो गांव का प्रधान होता है, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट, संथालों द्वारा गांव की पंचायतें जहां बैठती हैं उसे क्या कहा जाता है? तो गांव की पंचायत जो बैठ, जैसे कि ये मांझी का घर है, ठीक है, तो मांझी के घर के पास ही आप देखेंगे, अभी भी जाकर देख पाएंगे आप, अगर कोई Santhal आसपास है, कोई गांव है, तो ये जैसे मांझी है, ठीक है, एक गांव है, ये मांझी है, तो इनके घर के पास ही एक चबूतरा जैसा होगा और इसी को बोलते हैं मांझी थान, इसी को बोलते हैं मांझी थान, जहां पर गांव की पंचायत बैठती है। ओके, ये मांझी थान हो गया, ठीक है। और अगर कोई कल्चरल इवेंट हो रहा है तो वो अखाड़ा में होगा, कहाँ होगा? अखाड़ा में होगा, ठीक है। और ये जहाँ शवों को दफनाया जाता है, शासन कह, कहते हैं, ये मांझी थान है, ऑप्शन ए इसका आंसर हो गया। ओके, नेक्स्ट, संथालों में आषाढ़ माह में बीज बोते समय कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो अलग अलग फेस्टिवल होते हैं, है ना, संथालों के लिए। अच्छा देखिए, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट जो फेस्टिवल है वो है सरहुल। क्या है? सरहुल है किसी भी जनजाति के लिए। लेकिन स्पेसिफिक बोला जाए आपको कि संथालों का सबसे फेवरेट, संथालों का सबसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल कौन सा है, तो क्या हो जाएगा? सोहराय। सोहराय वही जो दीपावली के बाद मनाया जाता है, जो कि पशु पर्व है। ओके, जो चल रहा है यही है, jpsc के लिए चल रहा है। ओके, और सिस्टमेटिक वे से चलाया जा रहा है, ऐसा नहीं कि ये कंप्लीट है, पैटर्न वाइज चलाया जा रहा है। एक ही चीज को हम लोग दो तीन बार पढ़ेंगे तब जाके कंप्लीट होगा। ओके, ये हो गया। अब ये जो है आषाढ़ माह में बोला जा रहा है, अलग अलग फेस्टिवल होता है ना, जैसे कि ये जो एरोक आप देख रहे हैं, एरोक क्या होता है? बीज बोते समय मनाया जाता है, और ये इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आया हुआ है, एरोक हो गया, ठीक है।
हरियाड क्या होता है? हरियाड क्या है कि सावन माह में, मतलब बरसात के समय जब हरियाली आती है तो उस समय आ, ये फेस्टिवल मनाया जाता है, है ना, सावन में। ओके, जैसे कि धान रोपा गया है, अब ये बड़ा भी हो रहा है और हरा हरा पूरा माहौल बना हुआ है, तो उस समय ये किया जाता है ये फेस्टिवल, ठीक है, ये चीज है। ओके, बाप परब जो है ये सरहुल को बोलते हैं, सरहुल का ही नाम अलग अलग है। टेस्ट फिलहाल अभी कोई टेस्ट नहीं है, जो था उसमें एडमिशन बंद कर दिया गया है। आप एक वीक वेट कीजिए, एप्लीकेशन आने वाला, उसमें हो सके तो मैं फिर से अलाउ कर दूंगा। और एप्लीकेशन जब आएगा तो उसमें होमवर्क सीरीज स्टार्ट होगा उसी में ही, ठीक है। और सभी सब्जेक्ट्स के चलेंगे, Jharkhand History, पॉलिटी, ज्योग्राफी सबका चलेगा, करंट अफेयर का भी चलेगा, डेली लेक्चर चलेगा यूट्यूब में, और प्रैक्टिस जो है, प्रैक्टिस वो चलेगा उसमें एप्लीकेशन में। अच्छा आप मुझे बताइए, थोड़ा सा मैं पूछ लेता हूँ, हालांकि मुझे लास्ट में पूछना चाहिए था। जैसे जो एमसीक्यू है, ठीक है, होमवर्क का, तो आप में से कोई ऐसा है जिसको हिंदी में दिक्कत होती है? अगर हिंदी में दिक्कत होती है तो फिर इंग्लिश लैंग्वेज भी मैं प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा टेस्ट में। एप्लीकेशन में जो टेस्ट होगा, टेस्ट एप्लीकेशन में जो डेली टेस्ट होगा, अगर हिंदी में कंफर्टेबल नहीं है तो मैं कोशिश करूंगा कि इंग्लिश लैंग्वेज बाइलिंगुअल टेस्ट उसमें हो जाए। उसमें ऑप्शन रहेगा, टेस्ट में ऑप्शन रहेगा, ठीक है, बाय डिफॉल्ट का आप जो चूज करेंगे उसी में लैंग्वेज रहेगा। चेंज करना चाहेंगे लैंग्वेज आप चेंज कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए मैं कोशिश करूंगा, ठीक ना। ओके, यहाँ पर इसका आंसर होगा अरोक। नेक्स्ट, कॉमकट चित्रकला किस जनजाति की चित्रकला को कहा जाता है? तो कॉमकट चित्रकला जो है ये क्या है, जैसे कि बर्तन है, ठीक है, ये जो है बर्तन है। अब ये जो बर्तन है, हिंदी प्रॉब्लम, देखिए ये जो बर्तन है तो इसमें आप देखेंगे ज्यादा चित्रकाली चित्रकला ये देखेंगे कॉमकट चित्रकला बोलते हैं, और ये Santhal में फेमस है। Santhal के जो लोग हैं पेंटिंग में भी जो है फेमस होते हैं, आ, क्या बोलते हैं, मास्टर होते हैं, और जो बुनकर वाला जो सिस्टम है उसमें भी, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेंटिंग वाला। जैसे आपने पढ़ा होगा जादो पटिया, जादो पटिया चित्रकला जो है फेमस है इनका, जादो पटिया। ऑप्शन डी Santhal हो गया। नेक्स्ट, Santhal में जो शराब होता है, जिसको लोकल जो शराब होता है उसको क्या कहते हैं? तो लोकल शराब को क्या बोला जाता है? या तो हड़िया बोलते हैं या फिर इसको पोचाई बोला जाता है, या तो हड़िया बोला जाता है या फिर पोचाई बोला जाता है। ओके ओके, तो ये हड़िया हो गया, पोचाई बोला जाता है। और ये जो है पूरी तरह से धार्मिक चीज है। धार्मिक कहने का मतलब ये है देखिए साइड में जो है सो है, लेकिन कोई भी पर्व होता है, किसी भी देवी देवता की पूजा होती है तो हड़िया अर्पण किया जाता है। इसलिए इसीलिए जब मैंने ये पहले भी जिक्र किया था, आप jpsc मेंस के लिए, हालांकि आप लोग पढ़ नहीं रहे होंगे अभी से, लेकिन पढ़ना शुरू कीजिए। jpsc मेंस के लिए जब आप झारखंड पढ़ेंगे तो उसमें कोल विद्रोह को डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। कोल विद्रोह हो गया, Santhal हो गया, ये सब डिटेल में पढ़ना है। तो कोल विद्रोह का जो रीजन है उसमें से एक रीजन ये भी है कि पतचुई कर जो है लगाया गया था, मतलब हड़िया पर टैक्स लगा दिया गया था। तो उग्र होने का एक कारण ये भी था क्योंकि ये धार्मिक आस्था को ठेस पहुंचा रहा था। ओके, ये हो गया। पौन क्या है? पौन जो है वधु मूल्य को कहते हैं, बोंगा देवी देवता को कहते हैं। ओके, Gorait जो होता है, Gorait एक ट्राइब का भी नाम है, एक ट्राइब का भी नाम है। ओके, और ये जो है संदेश वाहक का भी काम करते हैं, ये संदेश वाहक का भी काम करते हैं। इस चीज का ध्यान रखना, इसका आंसर ऑप्शन ए हड़िया हो जाएगा। Santhal इसमें रानू मिलाया जाता है, हाँ रानू मिलाया जाता है, रानू सफेद सफेद रंग का होता है, अगर कहीं आपने देखा होगा तो आपको आइडिया होगा, सफेद रंग का होता है। तो Santhal जनजाति के लोग किस काम में अत्यंत कुशल होते हैं? तो अत्यंत कुशल जो है ये किस काम में होते हैं? क्या आंसर हो जाएगा इसका? कृषि, चित्रकारी, बुनाई। ये कुशल वाला जो टर्म है ये बुनाई के लिए है, ठीक है। मैसेंजर का काम करते हैं Gorait, हाँ मैसेंजर का काम करते हैं Gorait, ठीक है, ये बुनाई होगा। और सबसे ज्यादा टैलेंटेड जो है वैसे चित्रकारी है, ठीक है। ये कृषि भी है, चित्रकारी है, बुनाई है, तीनों में मास्टर है, तीनों में जो है मास्टर है ये। क्यों? कृषि इनका अच्छा था, यही कारण है कि इनको बंगाल के क्षेत्र से Santhal परगना के क्षेत्र में जो राजमहल पहाड़ी इसके आसपास बसाया गया था, इसी कारण से, ताकि ये कृषि करेंगे, खेती करेंगे और ब्रिटिश को फायदा होगा, उनको टैक्स देंगे, ठीक है, ये हो गया। चित्रकारी इनकी काफी ज्यादा फेमस है, है ना। जैसे अभी हम लोगों ने देखा कोमकट चित्रकारी हो गया, फिर जादू पटिया हो गया, और बुनाई में भी ये मास्टर माने जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन बहुत स्मॉल स्मॉल लग रहा है इसलिए क्योंकि एक बार आप पढ़ चुके हैं इसलिए, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना। लेकिन अत्यंत कुशल की बात की जाए तो बुनाई हो जाएगा। नेक्स्ट, Santhal जनजातियों के ग्राम देवता के निवास स्थान को क्या कहते हैं? ये आप जान लीजिए कि सबसे जो हेड होते हैं ये सूर्य के समान जो होते हैं, सूर्य के इक्विवेलेंट, उन्हीं को कहा जाता है। ओके, ठीक है, तो सूर्य के समान क्या है? चंद्र प्रकाश। वृष भगवान भी बुनकर थे क्या सर? बर्ष भगवान, पता नहीं, मुझे पता नहीं चल पाया। ओके, तो सूर्य के इक्विवेलेंट जो देवी देवता है, जो देवता है उन्हीं को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। ओके, नाम अलग अलग हो जाता है, जैसे कि Santhal की बात की जाएगी तो सिंगबोंगा हो जाएगा, Munda में भी सिंगबोंगा है। ओके, लेकिन यही चीज अगर आप देखेंगे Oraon में तो धर्मेश हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट सिंगबोंगा है। अब इसके अलावा भी बहुत सारे देवी देवता होते हैं, जैसे कि ग्राम के देवता होते हैं, घर के देवता होते हैं, है ना। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि सबसे इंपॉर्टेंट सिंगबोंगा है, और उसके बाद अगर कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो जो पहाड़ के देवता होते हैं मरांग बुरु बोला जाता है। ओके, क्या बोला जाता है? मरांग बुरु बोला जाता है। तो ये सेकंड इंपॉर्टेंट है, ये हो गया। और जो ग्राम के देवता होते हैं उनको जाहिर एरा बोला जाता है, और इनका जो निवास स्थान होता है, इनका जो निवास स्थान होता है ज्यादातर आप देखेंगे कि या तो सखुआ का पेड़ रहेगा या फिर महुआ का पेड़ रहेगा। ओके, सखुआ का पेड़ रहेगा फिर महुआ का पेड़ रहेगा, वहीं पर इनका निवास स्थान होता है जिसको बोलते हैं जाहिर थान। ओके, और देवी देवता को क्या बोलते हैं? जाहिर एरा बोलते हैं, जो ग्राम देवता होते हैं। ठीक है, ये हो गया। घर के जे घर के जो देवता होते हैं, घर के जो देवता होते हैं उनको ओड़ाक बोंगा कहा जाता है। क्या बोलते हैं? ओड़ाक बोंगा बोला जाता है। ये हो गया। ठीक है, तो यहां पर इसका आंसर जाहिर एरा हो जाएगा, ऑप्शन डी। फिर Munda तो Santhal नहीं थे ना, Munda अलग हो गए ना। ये मैंने बताया कि Munda में भी सिंगबोंगा ही बोलते हैं। नेक्स्ट, संथालों के जो ग्राम देवता होते हैं उनको जाहिर एरा बोलते हैं। जाहिर एरा का जो निवास स्थान होता है उसको क्या बोलते हैं? जाहिर थान बोलते हैं, जाहिर थान बोलते हैं। और जो जाहिर थान होता है तो इनका ये जो जगह होता है यहाँ पर या तो सखुआ का पेड़ रहेगा या फिर महुआ का पेड़ रहेगा। ठीक है, सखुआ रहेगा या फिर महुआ का पेड़ रहेगा। सखुआ जो कि साल वृक्ष, सोरिया रोबस्टा याद होगा। ओके, तो ये हो गया सखुआ महुआ, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, Santhal जनजाति में नायक किसको कहा जाता है? नायक जो होते हैं ये किसको कहा जाता है Santhal जनजाति में? जैसे मांझी जो होते हैं ये प्रशासनिक हेड होते हैं ना, लेकिन जो धार्मिक प्रधान होते हैं उनको नायके बोला जाता है। क्या बोला जाता है? जो धार्मिक प्रधान होते हैं उनको नायके बोला जाता है। बहुत जगह आप देखेंगे देखेंगे पाहन बोला जाता है, यहाँ पर नायके बोला जाता है। ओके, ये चीज हो गया। तो नायके, यहाँ नायके हो जाएगा। नायके जो होते हैं ये धार्मिक प्रधान होते हैं, ऑप्शन ए इसका आंसर। नेक्स्ट, सरना को ही Santhal बोलते हैं। सरना अलग है, सरना आप कह सकते हैं कि एक धर्म है, ठीक है, ये आप कह सकते हैं सरना अलग है, Santhal अलग है। सरना जो है जनजातियों के लिए धर्म आप समझ सकते हैं सरना को। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? Santhal जनजाति में महिलाओं को जादू टोना में विशेषज्ञ माना जाता है। शवों को जलाने तथा दफनाने दोनों प्रकार की प्रथा है। सर्वप्रमुख देवता को ठाकुर कहा जाता है। अंतर्जातीय विवाह समूह नहीं है। अंतर्जातीय विवाह कहने का मतलब होता है कि एक ही गोत्र में शादी करना, एक ही गोत्र में शादी करना। तो क्या ये Santhal में है? नहीं है। तो अंतरजातीय विवाह मतलब एक ही गोत्र में विवाह नहीं होता है, तो ये इस तरह का समूह नहीं है, ये सही है। ओके, इसमें जो औरतें होती हैं तो जादू टोना में विशेषज्ञ माना जाता है, ये भी सही है। ओके, और इसमें क्या है कि दफनाने और जलाने दोनों की प्रथा जो है इसमें है। ठीक है, दफनाने और जलाने की। ठाकुर नहीं होता है, सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो सिंगबोंगा होता है, सबसे इंपॉर्टेंट सिंगबोंगा होता है। ठीक है, ये है। ओके, दफनाने और जलाने दोनों की प्रथा है। अब यहां पर मैंने आपको एक चीज बताया था जब ये सेंटेंस को क्लियर किया जा रहा था, मैंने ये बताया था कि Santhal में अगर किसी का जन्म होता है, किसी बच्चे का जन्म होता है, जैसे कि अगर लड़का हुआ, ठीक है, लड़का हुआ, लड़की भी हो सकती है, तो छठिहार मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? छठिहार मनाया जाता है। अब ये जो छठिहार मनाया जाता है इसका डेट अलग अलग है। डेट कहने का मतलब ये है, नए लोग कंफ्यूज लग रहे हैं, देखिए जो नए लोग हैं तो थोड़ा सा हो सकता है कि आप पैटर्न को मेरा नहीं समझते होंगे, एक दो दिन क्लास कीजिएगा समझ में आ जाएगा कि किस तरह से मैं क्लास को करवाऊंगा, करा रहा हूँ, है ना। सर बोंगा को ही ठाकुर बोलते हैं। बोंगा दो चीज को रिप्रेजेंट करता है। बोंगा जो है दो चीज को रिप्रेजेंट करता है, एक तो किसी किसी ट्राइब में मंथ के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ज्यादातर ट्राइब में ये जो है देवी देवता के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो ठाकुर देवता का ही एक नाम है, ठाकुर जो है देवता का ही एक नाम है। ठीक है, मतलब बोंगा का ही एक नाम है। ये हो गया। तो बॉय है, लड़का है, लड़की है, छठिहार मनाया जाएगा, डेट अलग होगा। तो कब कब मनाया जाएगा? अगर लड़का होता है तो पांचवें दिन छठिहार मनाया जाएगा और लड़की होती है तो ज्यादा खुशी और इसलिए पहले मनाया जाएगा, तो ये थर्ड डे मनाया जाएगा। ओके, तो ये हो गया दिन। ठीक है, अब इसमें ये छठिहार तो हो गया नॉर्मल। इसके बाद जो है ठाकुर उनके धार्मिक गुरु हैं सुरभि। देखिए अब इसके बाद एक और जो संस्कार होता है इसको बोलते हैं चाचो छठिहार, चाचो छठिहार। और ये जो चाचो छठिहार है इसका कोई डे फिक्स नहीं है, ये कभी भी मनाया जा सकता है। या तो आप जल्दी ही कर लीजिए या फिर बहुत ज्यादा एज हो गया तब भी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इतना ध्यान देना है कि जब तक ये चाचो छठिहार नहीं होगा तब तक जिस बच्चे की, जिस व्यक्ति की बात की जा रही है वो Santhal समाज का कंप्लीटली नहीं माना जाएगा। और इसी कारण से अब जब उसकी डेथ होगी, संथालों में क्या है कि दफनाने और जलाने दोनों की प्रथा शामिल है, लेकिन जब चाचो छठिहार नहीं होता है तो उसको सिर्फ और सिर्फ दफनाया जाएगा। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। यहां पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, जो सही नहीं है ऑप्शन सी हो जाएगा। सर्वप्रमुख देवता जो होते हैं वो सिंगबोंगा होते हैं। कौन होते हैं? सिंगबोंगा होते हैं। ऑप्शन डी को अंतरजातीय विवाह समूह नहीं है। जनजातियों में जो अंतरजातीय का मतलब होता है, ये क्या होता है? अंतरजातीय का मतलब, अंतरजातीय का मतलब ये हो गया, जैसे देखिए एक है सोरेन, ठीक है, एक हो गया सोरेन, ओके, ये क्या है? गोत्र है, एक गोत्र है, ओके। उसके बाद किसको, ये भी एक गोत्र है, ये भी एक गोत्र है। तो इन दोनों में शादी हो सकती है, इन दोनों में शादी हो सकती है। अच्छा यहां पर एक मिनट, एक मिनट, क्या है, मैं भी कंफ्यूज कर रहा हूं। एक अंतरजातीय विवाह समूह नहीं लिखा हुआ है ना, नहीं लिखा हुआ ही, देखिए तो यहां पर क्या है, सोरेन है, किस्कू है, ओके। तो समगोत्री कहने का मतलब ये हुआ, मैंने कुछ गलत बता दिया क्या? अभी क्लियर चल जाएगा, अभी क्लियर हो जाएगा। तो समगोत्री कहने का मतलब ये हो गया कि जैसे सोरेन है, ठीक है, अब सोरेन में जो विवाह होगा अगर सोरेन में ही करवाया जाए तो उसको बोलते हैं समगोत्रीय विवाह, समगोत्रीय विवाह कहा जाएगा। लेकिन होता क्या है, होता यह है कि अगर सोरेन के घर से विवाह हो रहा है तो ये दूसरे गोत्र में होगा, ये किस्कू में हो सकता है, हेम्ब्रम में हो सकता है, हांसदा में हो सकता है, मरांडी में हो सकता है, ओके, किसी में भी हो सकता है, लेकिन दूसरे गोत्र में। तो ये क्या है, ये अंतरजातीय या फिर अंतरगोत्रीय विवाह समूह है, ये अंतरजातीय या अंतरगोत्रीय विवाह समूह है। तो लेकिन यहां पर क्या लिखा हुआ है, नहीं है, ठीक है, तो इसी चीज को समझना था। क्लियर। सिंगबोंगा, देखिए मैंने कहा ना कि सिंगबोंगा जो है, आप सिंगबोंगा ऐसे मत याद कीजिए, आप याद कीजिए सूर्य के समान जो माने जाते हैं वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब नाम अलग अलग है, कहीं आपको मिलेगा सिंगबोंगा, Oraon पढ़ेंगे तो मिलेगा धर्मेश, कहीं मिलेगा ठाकुर, ओके, तो इस तरह से अलग अलग नाम है, ठीक है। ये क्लियर हो गया अभी जो मैंने बताया सो, ठीक है। इसके बाद अगर Oraon की बात की जाए तो Oraon जो है नंबर एक पे क्या आता है, नंबर एक पे Santhal आता है, नंबर दो पे Oraon आ जाता है, नंबर तीन पे क्या आता है, नंबर तीन पे Munda आ जाता है, नंबर चार पे जो है ये आ जाता है हो, फिर Kharwar, लोहरा, खड़िया, इस तरह से जो है ये चलता रहता है। गोत्र मतलब अलग, गोत्र मतलब अंतरजातीय। क्लियर हो गया ना कि कोई इसमें डाउट है?
चार ट्राइब अगर आप लोग चाहेंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। देखिए डिटेल अगर मैं नहीं पढ़ाऊंगा ना तो फिर फायदा नहीं है। अभी आप, अब अगर आप इन क्वेश्चंस को देखेंगे तो बहुत कुछ आसान लगेगा आपको, और ट्राइब में ऐसे ही पढ़ना होगा आपको, ठीक है। तो ये है, ठीक है। अब इसमें आपको ध्यान देना है कि अभी बहुत कुछ कंप्लीट नहीं हुआ, ठीक ना, धीरे कंप्लीट होगा सब। तो Oraon जनजाति जो है ये झारखंड की बात की जाए तो सेकंड नंबर पे आता है और इनका जो परसेंटेज है 19.8% है। किसमें? वही छियासी लाख पैंतालीस हजार तियालीस वाला में, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग 19.8% है। ये हो गया। बहुत जगह अठारह दशमलव एक चार लिखा रहता है, लेकिन ये सही है, ये जो है सही है। ओके, नेक्स्ट, झारखंड की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या कौन सी है? तो Santhal नंबर एक पे आता है, Oraon जो है नंबर दो पे आता है, Munda जो है नंबर तीन पे आता है, Ho जो है नंबर चार पे आता है। ऑप्शन बी Oraon हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट, शरद चंद्र रॉय के अनुसार Oraon जनजाति में कुल कितने गोत्र पाए जाते हैं? ओके, तो देखिए वही चीज है डिटेल्स में। देखिए अगर एक घंटे में मैं बहुत सारे क्वेश्चन करवा दूं लेकिन डिटेल्स नहीं मिले तो फिर फायदा जानने का। बहुत लोग बोलते हैं कि कंसेप्चुअल क्लास करवाइए, मेरा जो एमसीक्यू वाला क्लास चलता है ये कंसेप्चुअल से कम नहीं होता है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है, है ना। तो Oraon जनजाति की बात की जाए तो गोत्र जो होता है, जैसे शरद चंद्र रॉय जो है, इनकी बहुत सारी पुस्तकें हैं, ट्राइब्स से संबंधित बहुत सारे रिसर्च इन्होंने किया है। ओके, तो इन्हीं के अनुसार Oraon जनजाति में अड़सठ गोत्र पाए जाते हैं। कितने? अड़सठ गोत्र पाए जाते हैं। इस तरह का क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब किसी को रेफरेंस देकर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये अड़सठ गोत्र पाए जाते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चौदह ही होते हैं। अब वो इंपॉर्टेंट मतलब याद करने के रिस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन Santhal वाला जो है आप बारह याद कर लीजिएगा। हालांकि ये चौदह भी मैं आपको याद करवा दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल आप इतना याद रखिए कि अड़सठ है और सबसे इंपॉर्टेंट जो है सिक्सटी एट है, ठीक है। नेक्स्ट, Oraon जनजाति का प्रथम अध्ययन किसने किया था? तो ये शरद चंद्र रॉय की उपलब्धि है, इन्हीं के द्वारा किया गया था। अड़सठ गोत्र बताए गए थे, अड़सठ गोत्र बताए गए थे। ओके, शरद चंद्र रॉय हो गया। नेक्स्ट, कुड़ुक शब्द का अर्थ क्या है? जैसे अभी हम लोगों ने देखा कि जो Santhal हैं, तो Santhal की जो भाषा है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं संताली या संथाली। और ये नाइन्टी सेकेंड टू थाउजेंड थ्री के अकॉर्डिंग 2004 में एट्थ शेड्यूल में ऐड किया गया है। ओके, उसी तरह से Oraon जनजाति की बात की जाएगी तो इनकी जो भाषा है इसको बोलते हैं कुड़ुख, ये भाषा है, ठीक है। हालांकि इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है ये मनुष्य होता है। क्या होता है? मनुष्य, लेकिन ये भाषा का नाम है। और सबसे ज्यादा डेवलप जो है Oraon जनजाति के लोग ही मिलेंगे।
ओके, क्यों? क्योंकि इनका ये जो साहित्य है ये है तो ठीक संथाली, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही विकसित मिलता है और इसी कारण से पढ़े लिखे लोग ज़्यादा मिलते हैं Oraon में। ऑप्शन सी मनुष्य हो जाएगा। और शिकार को क्या बोलते हैं? ये सेंद्रा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सेंद्रा बोला जाता है। खान पान जो है ये भी इंपॉर्टेंट होता है, ये आपको पढ़ना होगा कि कब जो है कौन क्या खाता है, उसको क्या बोलते हैं। जैसे कि Santhal की बात की जाए तो Santhal में जो मॉर्निंग का मतलब नाश्ता जो होता है इसको क्या बोलते हैं मॉर्निंग वाला को? बास, बास्क्याक बोलते हैं ना, बास्क्याक, बास्क्याक बोलते हैं, ठीक है। जो नाश्ता होता है, ब्रेकफास्ट होता है। इसके बाद जो दोपहर का खाना होता है, जो लंच होता है, इसको माजवान बोलते हैं, माजवान बोलते हैं। फिर जो डिनर होता है इसको कदोक बोलते हैं। तो ये अलग अलग नाम है, ये सब हम लोग अलग से कवर करेंगे। ये ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट Oraon जनजाति, एक मिनट, Oraon जनजाति को मुख्यतः कितने गोत्र में बांटा गया है? अगर शरद चंद्र रॉय की बात को देखा जाए तो अड़सठ गोत्र हैं, वैसे मुख्यतः चौदह गोत्र पाए जाते हैं। ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। इसमें से कौन सा कथन गलत है ये बताना है। देखिए किसी भी ट्राइब में समगोत्र विवाह जो है ये वर्जित है, एक ही गोत्र में शादी नहीं हो सकती है, ये चीज ध्यान देना है। और अगर एक गोत्र में शादी किया गया तो, तो Santhal की अगर मैं बात बताऊं तो Santhal में आपको पता है कि सबसे जो आ, क्या बोलते हैं कठिन जो सजा है उसको बोलते हैं बिटलाहा, उसको बिटलाहा बोला जाता है। अगर एक ही गोत्र में विवाह किया जाएगा तो बिटलाहा ये दंड दिया जाता है, जो कि सबसे ज्यादा कठिन माना जाता है Santhal समूह में। ओके, तो ये चीज है। तो एक ही गोत्र में विवाह किसी भी ट्राइब में नहीं किया जाता है, तो समगोत्री विवाह जो है होता है ये निषेध ही होता है सब जगह, ये सही है। उसके बाद विधवा विवाह का प्रचलन नहीं है, क्या ये सही है? विधवा विवाह जो है हम लोगों ने देखा Santhal में ये होता है, सांगा बापला बोलते हैं जब Santhal की बात की जाए। और इसमें क्या होता है, वधु मूल्य नहीं देना होता है, वधु मूल्य जो है इसमें नहीं देना होता है। विधवा विवाह Oraon में भी प्रचलन है इसका, ठीक है। और महिलाएं गोदना को अधिक महत्व देती हैं। गोदना एक तरह से टैटू ही हो गया, परमानेंट टैटू। जैसे सब Santhal की बात करेंगे तो Santhal में जो लड़के होते हैं वो भी गोदना गोदवाते हैं, ओके। और ज्यादातर आप देखेंगे कि सिक्का, सिक्का का जो है ये टैटू मिलेगा आपको, परमानेंट वाला जो होता है उसे वो गोदना बोलते हैं। और जिसके पास ये नहीं है तो विवाह के लिए जो ऐसा माना जाता है कि जो लड़कियां होती हैं उनको पसंद नहीं करती हैं जिनके पास ये नहीं होता है, ओके। ठीक उसका उल्टा Oraon में क्या होता है कि महिलाओं के द्वारा गोदना को इंपॉर्टेंस दिया जाता है, ये हो गया। और अलग-अलग ट्राइब में अलग-अलग विवाह फेमस होता है। जैसे कि Santhal की बात की जाए तो Santhal में जो आ, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो क्रय विवाह का ही टाइप है, जो अरेंज मैरिज है उसी को क्रय विवाह ही बोलते हैं। और क्रय विवाह का नाम अलग अलग मिलता है। किरिंग बापला हो गया Santhal में, इसी को सदाई बापला बोलते हैं, जो कि सबसे ज्यादा फेमस है। लेकिन वहीं अगर Oraon में देखेंगे तो जो अरेंज मैरिज होता है उसको बोलते हैं आयोजित विवाह। ओके, तो सबसे ज्यादा प्रचलित क्या है? आयोजित विवाह है। ओके, तो जो गलत है वो क्या है? ऑप्शन बी है इसका आंसर। क्लियर। नेक्स्ट, Oraon जनजाति में धुमकुड़िया किनको कहा जाता है? धुमकुड़िया जो होता है, जैसे कि युवागिरी क्या है, युवागिरी क्या है, जैसे कोई ट्राइब है तो हर ट्राइब का अपना एक विस्तृत कल्चर होता है। अब इस कल्चर को सीखने के लिए या तो वो घर में सीख लेगा या फिर एक संस्था बनाई जाती है, उस संस्था को बोलते हैं युवागिरी, युवागिरी। तो यहाँ पर बच्चे जो एडमिशन लेंगे जब उनकी उम्र 10 से 12 वर्ष होगी। ये जो है लड़का लड़की दोनों के लिए होता है, दोनों के लिए अलग व्यवस्था होती है। ओके, और यहीं पर अगर हम लोग देखें धुमकुड़िया की बात करें, जैसे कि ये युवागिरी का नाम अलग अलग ट्राइब में अलग अलग मिलेगा। Santhal में इसको क्या बोलते हैं? Santhal में इसको बोलते हैं घोटुल, Santhal में इसको बोलते हैं घोटुल। लेकिन वहीं Oraon में देखेंगे तो इसको धुमकुड़िया बोला जाता है। ओके, 10-12 वर्ष में जो एडमिशन दिया जाता है, 3 बार इसका एडमिशन करवाया जाता है। कैसे? सॉरी, हर 3 साल में एडमिशन होता है और 3 टाइप का एडमिशन होता है। 3 वर्ष में एडमिशन का समारोह होता है जिसको बोलते हैं दीक्षा समारोह, और जनरली ये सरहुल के टाइम में किया जाता है। तो ये 3 टाइप का एडमिशन क्या होता है कि बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट आ रहे हैं 10-12 वर्ष वाले, और एक होता है कि 10-12 वर्ष, 10 से 12 वर्ष में उन्होंने एडमिशन लिया और 3 वर्ष हो गया है तो वो फिर से एडमिशन लेंगे, और इससे भी ज़्यादा समय हो गया तो वो भी एडमिशन लेंगे। नाम अलग अलग हो जाता है। ये जो फ्रेश वाले हैं इनको बोलते हैं पूना जोखर। क्या बोलते हैं इनको? पूना जोखर। जो 3 साल बिता चुके हैं उनको बोलते हैं मांझ जोकर, और जो इससे भी ज़्यादा बिता चुके हैं उनको बोलते हैं कोहा जोकर। ठीक है, तो ये सदस्यता कब तक चलती है? जब तक कि उनका विवाह ना हो जाए। विवाह जब तक, या तो वो खुद से निकल जाएंगे कंप्लीट करने के बाद, और अगर वो विवाह कर लेते हैं तो ये सदस्यता अपने आप अपने आप जो है खत्म हो जाएगी। अब यहाँ पर क्या है कि लड़के और लड़कियों के लिए अलग अलग जो व्यवस्था होती है, ठीक है, जैसे कि लड़के हैं तो इनके लिए धुमकुड़िया में जो व्यवस्था होती है इसको बोलते हैं जोंक एड़प्पा। जोंक एड़प्पा, ठीक है, जोंक एड़प्पा को ही धांगर कुड़िया बोला जाता है, इस, इसी को ही धांगर कुड़िया बोला जाता है। लड़कियों के लिए जो व्यवस्था होती है इसको क्या बोला जाता है? लड़कियों के लिए जो व्यवस्था होती है इसको बोलते हैं पेल अड़प्पा। ठीक है, पेल अड़प्पा बोलते हैं। अब इसका जो केयर टेकर होता है, मतलब इस ये जो संस्था होती है इसका जो मैनेजर होता है, जो इसका ध्यान रखता है, इसको क्या बोलते हैं? इसको धांगर बोलते हैं। धांगर बोलेंगे या फिर महतो बोलते हैं, आप कह सकते हैं वार्डन के रूप में समझ सकते हैं। ठीक है, पूना मतलब होता है न्यू, हाँ ये हो गया। और ये जो लड़कियों के लिए जो व्यवस्था है पेल अड़प्पा, तो इसमें जो हेड होता है जिसके अकॉर्डिंग देखभाल जो किया जाता है, ये बड़की धांगरीन हो गया, ये हो गया बड़की धांगरीन, ठीक है, ये जो है बड़की धांगरीन हो गया, ठीक है। ओके, तो ये बड़की धांगरीन जो है ये लड़कियों के लिए, और धांगर महतो, धांगर या फिर महतो ये लड़कों के लिए, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें बहुत सारे, ये तो हम लोगों ने देखा कि हर तीन वर्ष में जो एडमिशन होता है, तीन तरह का एडमिशन होता है। पूना जोखर होता है, है ना, जो कि बिल्कुल फ्रेश होता है, फिर मांझ जोकर होता है, फिर कोहा जोकर होता है। अब इसके जो अधिकारी हैं उसको भी एक समय अंतराल के बाद जो है रिप्लेस किया जाता है, और तीन साल में ही रिप्लेस किया जाता है। अगर यहाँ पर छात्रों को एडमिशन दिलवाया जा रहा है तो उसको बोलते हैं दीक्षा समारोह, ठीक है। और अगर यहाँ पर अधिकारियों को, इसके जो स्टाफ्स हैं उसको चेंज किया जा रहा है तो इसके लिए जो समारोह होता है इसको बोलते हैं मुखिया हंडी, इसको बोलते हैं मुखिया हंडी। तो ये सब कुछ टर्म्स हैं, आप याद रखिएगा, ठीक है। तो जो धुमकुड़िया होता है क्या होता है, ये युवा गृह होता है, ये युवा गृह होता है। ग्राम प्रधान इसमें जो होता है, Oraon जनजाति के लिए जो शासन व्यवस्था है इसको बोलते हैं पढ़ा पंचायत। क्या बोला जाता है? पढ़ा पंचायत, ठीक है। और पढ़ा पंचायत में जो गांव का प्रधान होता है इसको बोलते हैं महतो, ये आप याद रखिएगा, क्या बोलते हैं? महतो बोलते हैं, ठीक है। इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। एडमिशन के लिए हड़िया नहीं पीना होता है। जब मुखिया हंडी होता है, अधिकारियों को जब रिप्लेस किया जाता है, अधिकारियों को जब भर्ती किया जाता है, तब हड़िया पीना होता है, ओके, वो अलग चीज है। वो पूना जोखर, मान जोखर, कोहा जोखर, उसमें नहीं, बच्चों को नहीं करना है। ये हो गया ऑप्शन ए युवागिरी। नेक्स्ट, Oraon जनजाति में अखाड़ा क्या होता है? देखिए अखाड़ा और सरना ये पैरेलल क्वेश्चन हमेशा आता है, तो आपको ध्यान देना है कि सरना जो है एक धर्म आप मान सकते हैं, और आपने पढ़ा भी होगा कि जो विधेयक बिल भेजा गया था विधानसभा से, झारखंड विधानसभा से सरना कोर्ट के लिए, आप फॉर्म भरते होंगे तो आपको याद होगा फॉर्म भरने में जिस तरह से सिटीजनशिप का कॉलम आता है उस तरह से रिलीजन का भी कॉलम आता है। तो नंबर एक पे हिंदू रहेगा, फिर दो पे मुस्लिम रहेगा, थर्ड पे इस तरह से रहता है, ठीक है। अदर्स का भी ऑप्शन रहता है। तो सरना कोड की डिमांड की जा रही है क्योंकि अलग धर्म माना जाता है, तो सरना कोड जब अवेलेबल हो जाएगा तो अलग मान्यता मिलेगी सरना कोड को, और इसीलिए जो है विधेयक पास किया गया था। लेकिन ये हड़िया क्या होता है? हड़िया जो है चावल से बनाया गया लोकल शराब है, मदिरा है। ओके, तो ये सरना धर्म से संबंधित है, तो ये क्या है, पूजा है, ठीक है, ये पूजा स्थल है, पूजा स्थल है। और अखाड़ा क्या है, या तो यहाँ पर पंचायत की बैठक होगी या फिर यहाँ पर क्या होगा, कल्चरल इवेंट होगा, इस चीज का ध्यान रखना है। तो जो अखाड़ा होता है ये क्या होगा, नाच का मैदान, लड़ाई का मैदान, ये नाच का मैदान हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। पंचायत नहीं होता है Oraon में, पंचायत को अखाड़ा नहीं बोलते हैं। ओके, ये चीज हो गया, तो यहां पर इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, हाँ, अखाड़ा, अखाड़ा लिखा हुआ, ये अखड़ा सही बात है, ये जो है अखाड़ा होना चाहिए था, यहाँ पर जो है अखाड़ा होना चाहिए था, ठीक है। चलिए इतना करेक्शन आप लोग कर सकते हैं, है ना। ये अखाड़ा होना चाहिए था, अखाड़ा लिखा रहता है, ये अखाड़ा होना चाहिए था। और इसमें जो पंचायत होता है Oraon में, इसको बोलते हैं पंचोरा, इसको बोलते हैं पंचोरा। जैसे हाथू होता Munda में, उसी तरह से पंचोरा होता है। ओके, नेक्स्ट, Oraon जनजाति में महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहते हैं? Oraon की बात की जाए तो अच्छा, वस्त्र का भी टाइप होता है और अलग अलग नाम होते हैं, है ना, अलग अलग नाम होते हैं। जैसे कि पुरुषों के द्वारा जो वस्त्र पहना जाता है उसको बोलते हैं केराया, और वहीं महिलाओं के द्वारा जो वस्त्र पहना जाता है उसको बोलते हैं खनरिया, खनर खनरिया बोलते हैं, खनकरिया लिखा हुआ है, खनरिया, ये खनरिया होता है, ठीक है, खनरिया होता है। Oraon की बात की जाए तो खनरिया होता है, Oraon की बात की जाए तो खनरिया होता है, ठीक है, ये खनरिया होता है। ओके, तो यहां पर महिलाओं के लिए बोला जा रहा है, तो ये ऑप्शन सी हो गया, खनरिया। नेक्स्ट, Oraon जनजाति के लोग इनमें से कौन सा शिकार कौन सा शिकार वैसा वैशाख माह में करते हैं? शिकार को सेंद्रा बोला जाता है और अलग अलग समय अलग अलग जो शिकार किए जाते हैं नाम उसका अलग अलग है, ठीक है। नाम अटपटा लग रहा है, लेकिन देखिए आप देख पा रहे होंगे कि जब ये सेकंड टाइम आप पढ़ रहे हैं तो बहुत कुछ क्लियर हो गया होगा, बहुत कुछ याद भी हो गया होगा। सेंद्रा होता है अलग अलग टाइप में, जैसे कि इसमें बीसू सेंद्रा जो होता है, नाम से ही लग रहा है, बीसू जो है ये वैशाख माह में किया जाता है, ठीक है, ये वैशाख माह में किया जाता है। फिर एक होता है फागु सेंद्रा, तो फागु सेंद्रा जो है ये फागुन के समय किया जाता है, मतलब जो होली वाला फेस्टिवल होता है उस समय किया जाता है, ठीक है। फिर जेठ का जो समय होता है, मतलब बरसात के पहले जो गर्मी होती है तो उसमें जेठ शिकार किया जाता है, ज्येष्ठ के समय, है ना, ये हो गया। और कोई बिना टाइम का अगर ये तो फिक्स है, ये बीसू फागु जेठ अगर उस टाइम किया जा रहा है तो इस नाम से जाना जाएगा। और इसके अलावा अगर कोई शिकार किया जाता है तो उसको बोलते हैं दौराहा शिकार, दौराहा सेंद्रा बोलते हैं। ओके, तो बैसाख समय वाला हो गया बीसू सेंद्रा, ऑप्शन सी। ओके, ये सब कभी नहीं सुने थे, ये सब क्वेश्चन आता है। Arts and culture Jharkhand GS के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Oraon जनजाति का नववर्ष किसके बाद होता है? तो नववर्ष जो होता है धान कटनी के बाद होता है। और धान कटनी के बाद कहने का मतलब है धान की कटाई कब होती है, नवंबर या फिर दिसंबर, ठीक है। तो आपसे ये नहीं बोलेगा कि जनवरी में होता है, आपसे ये बोलेगा कि किसके बाद होता है, कौन सा ओकेजन होता है, तो ये धन कटनी होता है, ये धन कटनी होता है, ठीक है। नेक्स्ट, खदी पर्व किस माह में मनाया जाता है? खदी पर्व एक्चुअली बोलते हैं किसको है? खदी पर्व जो है ये बोला किसको जाता है? खदी पर्व किसको बोला जाता है? खदी पर्व जो है किसको बोला जाता है? हाँ, खदी पर्व ठीक है, चैत माह में मनाते हैं, चैत माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाते हैं। ओके, सरहुल को ही बोलते हैं, ठीक है। तो चैत माह में ये होता है, बसंत के समय होता है। ओके, ऑप्शन सी हो गया। अब बस आने वाला समय ना, यही गया लगभग। अब भुइहर शब्द किस जनजाति के लिए प्रयोग किया जाता है? एक है खूंटकट्टी वाला, एक है भुइहर हो गया। तो आपको ये बताया गया था कि झारखंड में जब ट्राइब्स का आगमन हुआ था तो ये जैसे गढ़वा वाला क्षेत्र है, तो ज्यादातर जो आगमन हुआ था सबसे पहले Munda आते हैं, Munda आते हैं, फिर ये इस क्षेत्र में बस जाते हैं, ठीक है। ये जो रास्ता बनाया गया इसी रास्ता से बहुत सारे ट्राइब्स यहाँ पर एंटर करते हैं। हालांकि Munda के पहले ही Asur Korwa आ चुके थे, बहुत सारे ट्राइब्स आ चुके थे, लेकिन उतना भी वो डेवलप नहीं थे, बस Asur ही डेवलप थे। Asur अपने काम में जो है निपुण हो चुके थे, जो लौह कर्म का काम था। ओके, तो जब Oraon आते हैं, अब तो ऐसा नहीं कि ये पूरा झारखंड जो है कंप्लीटली साफ कर चुके हैं, तो जहां जहां Munda जनजाति रहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग जो है वो रहने लायक बनाते हैं, खेती करने योग्य बनाते हैं, उसको बोलते हैं खूंटकट्टी भूमि, खूंटकट्टी भूमि बनाते हैं, बोलते हैं उसको, ठीक है। उसी तरह से Oraon के लोग जो जिस जमीन को उन्होंने तैयार किया उसको भुईहर बोला गया, जिन्होंने तैयार किया और जो जमीन है उसको भुईहर भूमि बोला गया। ओके, तो ये जो वर्ड है ये Oraon के लिए, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और Munda के लिए खूंट का इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट, Oraon जनजाति में उनके प्रमुख देवता कौन होते हैं? अभी हम लोगों ने देखा कि Santhal में जो प्रमुख देवता हैं उनको क्या बोला जाता है? सिंगबोंगा बोला जाता है, उनको सिंगबोंगा बोला जाता है। उसी तरह से अगर हम लोग देखें Oraon में, तो Oraon में देखिए आपको ध्यान देना है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं वो सूर्य के समान ही होते हैं, चाहे सिंगबोंगा देख लीजिए या फिर धर्मेश देख लीजिए, ये सूर्य के समान ही है, नाम अलग अलग है। तो Oraon में जो सूर्य के समान होते हैं उनको धर्मेश बोला गया है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो देवता है उनको धर्मेश बोला गया है, इन्हीं को धर्मी के नाम से भी संबोधित किया जाता है, ठीक है। मरांग बुरु जो है ये पहाड़ देवता है, संथालों में भी और Oraon में भी, Munda में भी, ठीक है। तो ये मरांग बुरु हैं।
ओके, ये हो गया। फिर जैसे ये गांव है, ठीक है, गांव का जो बाउंड्री होता है इसके भी देवता होते हैं, उसी को बोलते हैं क्या, डिहवार बोलते हैं। ये सीमांत देवता है। ये क्या है, सीमांत देवता है। इसमें किसी भी परिवार का जो कुल देवता होता है इसको बोलते हैं पूर्वज आत्मा, पूर्वज आत्मा, ठीक है। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट हो गए वो ऑप्शन डी धर्मेश हो गए। नेक्स्ट, Oraon जनजाति में डिहवार किस देवता को कहा जाता है? सबसे इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है धर्मेश, जो कि सूर्य के समान माने गए हैं। उसके बाद जैसे कि किसी घर की बात की जाए, ठीक है, तो किसी घर में कुल देवता जो होता है किसी परिवार का, उसको बोलते हैं पूर्वजात्मा, पूर्वजात्मा, ओके। और जो ग्राम देवता होते हैं उनको बोलते हैं ठाकुर देव। जो ग्राम देवता होते हैं उनको ठाकुर देव बोलते हैं। गांव का जो बाउंड्री है सीमांत देवता, उनको क्या बोलते हैं, डिहवार बोलते हैं। तो डिहवार क्या है, ये सीमांत देवता है, ठीक है। कुल देवता ये पूर्वज आत्मा हो गए। ग्राम देवता जो होते हैं इनको ठाकुर देव बोला जाता है। पहाड़ देवताओं को मरांग बोरू बोला जाता है। ये ऑप्शन बी सीमांत देवता हो गए, ठीक है। नेक्स्ट, फसल को रोपने के समय Oraon जनजाति कौन सी पूजा करते हैं? तो फसल को रोकने के समय जो पूजा की जाती है, क्या का कौन सी पूजा की जाती है? इसका आंसर, इसका आंसर क्या हो जाएगा? फेस्टिवल की बात हो रही है, भेलवा पूजा किया जाता है, ठीक है। तो ये भेलवा पूजा है। ये गौरैया पूजा क्या है? गौरैया पूजा जो है ये पूरे गांव के लोग आपस में मिलकर एक दूसरे के विकास के लिए, किसी के साथ कोई बुरा ना हो, कोई बुरी घटना ना घटे, तो इसलिए जो है ये गौरैया पूजा किया जाता है। तो साल में ये एक बार होता है, ओके। ये भेलवा पूजा हो गया, मतलब क्या बोलते हैं, रोपने के समय, फसल रोपने के समय ये किया जाता है भेलवा पूजा, ओके। और खद्दी या सरहुल हो गया। नेक्स्ट, Oraon जनजाति में धार्मिक प्रधान को क्या कहते हैं? Oraon जनजाति में जो धार्मिक प्रधान होते हैं, ये हम लोगों ने देखा कि Oraon जनजाति की जो शासन व्यवस्था ये पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था है, ठीक है, पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था है। अब इसमें जो गांव का हेड होता है ये महतो होता है। क्या होता है? महतो होता है, ठीक है। गांव का जो हेड होता है ये महतो होता है, ठीक है। मतलब गांव के लेवल के जो आ, मैटर है तो ये सुलझाएंगे महतो, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि महतो का जो असिस्टेंट है, देखिए कैसे कंफ्यूजन होता है, इसीलिए साथ साथ पढ़ना पड़ेगा। महतो का जो असिस्टेंट होता है उसी को बोलते हैं मांझी, जबकि ये मांझी Santhal ट्राइब की बात की जाए तो उसमें गांव का हेड हो जाता है, लेकिन यहाँ पर गांव का जो हेड है उसका असिस्टेंट हो गया जब Oraon की बात की जाती है। तो इसीलिए ट्राइब काफी अच्छे से पढ़ना होगा आपको, वरना हमेशा कंफ्यूजन होता रहेगा, ठीक है।
ये हो गया मांझी असिस्टेंट होते हैं, ये किसके, ये महतो के असिस्टेंट होते हैं, होता है, ठीक है, ये हो गया। फिर इसमें एक पढ़ा वर्ड आता है, पढ़ा वर्ड आता है मतलब गांव को मिलाकर जो है पढ़ा बनाया जाता है, ठीक है, मतलब इसमें एक से ज्यादा पंचायत रहेंगे। और इसका जो हेड होता है पढ़ा का, उसको बोलते हैं पढ़ा राजा। इसका जो हेड होता है इसको बोलते हैं पढ़ा राजा होता है, ठीक है, ये हो गया। फिर ऑफिसर भी होते हैं इसमें, दीवान होते हैं, ठीक है। अब ध्यान देना है कि धार्मिक बात की जाए तो धार्मिक जो हेड होता है इसमें उसको बोलते हैं पाहन। क्या बोलते हैं? पाहन बोलते हैं। और ये क्या होता है, पाहन का जो असिस्टेंट होता है ये वैगा, Baiga बोला जाता है, Baiga बोला जाता है, ठीक है, ये चीज है, ठीक है। कंफ्यूजन होता है लेकिन बार बार आप सुनेंगे सब क्लियर हो जाएगा। तो धार्मिक प्रधान हो गया क्या, पाहन हो गया, और पाहन का असिस्टेंट Baiga होता है। किसमें ये होता है, ये Oraon जनजाति में, तो ट्राइब के अकॉर्डिंग पढ़ना है, ठीक ना, ये ऑप्शन डी हो गया। और Oraon में मांझी क्या होता है, ये महतो का असिस्टेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट, Oraon जनजाति में मुख्य पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? तो मुख्य पूजा स्थल को देखिए पंचोर जो होता है ये पंचायत को बोलते हैं, ये पंचायत को बोलते हैं। अखड़ा या अखाड़ा जो होता है यहाँ पर पंचायत की सभा बैठती है या फिर यहाँ पर कल्चरल इवेंट होता है। और जो पूजा स्थल होता है ये सरना कहलाता है, ये सरना कहते हैं। शासन जहाँ पर शवों को दफनाया जाता है वो शासन कहलाता है, ठीक है, जहाँ पर ऐसी मान्यता है कि पूर्वज की आत्मा रहती है शासन में, तो ये ऑप्शन बी सरना हो गया। ओके, हड़बोरा संस्कार के बाद उनकी आत्मा उनके पूर्वजों की आत्मा से मिलती है, उसे क्या कहते हैं? तो ये क्या देखिए, इसमें एक जो टर्म है ये शासन है। ओके, इसमें क्या होता है कि शवों को जो है दफनाया जाता है और आत्मा का निवास स्थान भी है शासन, ठीक है, ये होता है। अब देखिए समझिए कि एक गांव में लोगों की मृत्यु हो रही है, एक वर्ष तक देखा जाता है, ठीक है, एक गोत्र के जिन लोगों की मृत्यु हुई है तो उनको दफनाया जा रहा है, ठीक है। अब उनके हड्डियों का मतलब उनके अवशेष का निक्षेपण नहीं किया गया है, उनके अवशेषों का निक्षेपण नहीं किया गया है। एक साथ एक वर्ष में एक बार जो है एक गोत्र के लोगों के अवशेषों का निक्षेपण नदियों में किया जाता है। ओके, तो ये जो प्रोसेस है इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं गोत्र खुंदी, गोत्र खुंदी बोलते हैं। इसमें कोई डाउट नहीं है। गोत्र खुंदी क्या है कि एक वर्ष में एक ही गोत्र के जिन लोगों की मृत्यु हुई है उनके अवशेषों को एक साथ नदी में निक्षेपित किया जाता है, प्रवाह कर दिया जाता है, तो ये कहलाता है गोत्र खुंदी। ओके, गोत्र खुंदी होता है। तो ये ये क्या हुआ, ये प्रोसेस गोत्र खुंदी हो गया और ये जो संस्कार है, ठीक है, ये जो निक्षेपित किया गया ये गोत्र खुंदी हो गया, और ये जो संस्कार है इसी को बोलते हैं हड़बोरा संस्कार। तो हड़बोरा संस्कार में क्या होता है कि इन लोगों की जो मृत्यु हुई थी, जब एक साथ गोत्र खुंदी किया गया तो इनकी आत्मा का मिलन पूर्वज के आत्माओं के साथ हो गई, इसी को बोलते हैं हड़बोरा संस्कार। ठीक है, ये हो गया। और आत्मा का जो मिलन हो रहा है, मतलब ये गोत्र खुंदी जब किया गया, मतलब एक साथ एक ही तरह के गोत्र के लोगों के अवशेषों को जब निक्षेपित किया गया, गोत्र खुंदी किया गया, ओके, तो फिर इनकी जो आत्मा मिलती है उसी को, उस मिलने के प्रोसेस को बोलते हैं कोहा बोंजा। कोहा बोंजा, क्लियर? <laughs> गया बोरा मैं, नहीं समझ में आया? समझ में आ गया ना? समझ में आ गया, कितना आसान से मैंने समझाया। शासन क्या है? शासन क्या है कि जहां पर शवों को दफनाया जाता है, ठीक है, फिर एक वर्ष में एक तरह के गोत्र के जो लोग हैं तो उनके अवशेषों को नदी में प्रवाहित किया जाएगा, ठीक है, ये गोत्र खुंदी हो गया, जो नदी में प्रवाहित किया जा रहा है उस प्रोसेस को गोत्र खुंदी बोला गया। तो आत्मा का मिलन होता है, क्यों किया जा रहा है? आत्मा का मिलन करवाया जाए पूर्वजों से, तो ये कोहा बोंजा कहलाता है और ये पूरा प्रोसेस कहलाता है हड़बोरा संस्कार। कितना क्लियर है, है ना? हड़बोरा संस्कार कहलाता है। तो पूर्वज की आत्मा जब मिलती है उसको बोलते हैं कोहा बेंचा। जब नदी में अवशेषों को प्रवाहित किया जाता है उसको बोलते हैं गोत्र खुंदी, और ये पूरा संस्कार कहलाता है हड़बोरा संस्कार। इजी है, इसमें कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। कोई डाउट है क्या इसमें? कोई डाउट है इसमें? नहीं ना, कोई डाउट नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। और Oraon में जो युवा गृह होता है इसको बोलते हैं धुमकुड़िया। तो धुमकुड़िया में लड़कों के लिए अलग व्यवस्था होती है और लड़कियों के लिए अलग व्यवस्था होती है। लड़कों के लिए जो व्यवस्था होती है उसको बोलते हैं जोंक हड़प्पा और लड़कियों के लिए पेल हड़प्पा। तो ये वो चीज है, ठीक है। इसका आंसर पूर्वजों की आत्मा नहीं, नहीं पूर्वज की आत्मा जो मिलती है वो हो गया ये कोहा बेंजा, कोहा बेंजा होगा। हाँ ठीक तो है, इसका आंसर कोहा बेंजा होगा। हाँ वही चीज है। और अगर नदी में प्रवाहित किया जा रहा है गोत्र खुंदी हो गया, ये पूरा संस्कार हड़बोरा संस्कार कहलाता है, ठीक है। आगे है Oraon जनजाति। Oraon जनजाति में जादू टोना करने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? तो ये धांगर, धांगर क्या होता है? धांगर कहते हैं या फिर इसको महतो भी बोला जाता है, जबकि महतो जो होता है वो गांव का हेड भी होता है, ठीक है। तो इसमें जो जादू टोना करने वाले व्यक्ति होते हैं उनको माटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माटी कहा जाता है, ठीक है, मा, माटी कहा जाता है।
नेक्स्ट, धुमकुड़िया के संबंध में ये जो लिखे हुए हैं तो इसके बारे में बताना है कि इसमें क्या क्या है। दस ग्यारह वर्ष की आयु में प्रवेश दिया दिया था, बिल्कुल सही है। और ये फ्रेश वाला हो गया, इसको बोलते हैं पूना, पूना जोखर। तीन साल अगर बिता लिया है, मतलब कि कम से कम तेरह चौदह वर्ष हो गया होगा, तो फिर क्या हो जाएगा, उसके बाद मांझ जोखर होगा, उसके ऊपर कोहा जोखर होता है। तो ये सही है। विवाह होने के बाद भी इसमें सदस्यता बनी रहती है, बिल्कुल नहीं, जैसे विवाह होगा सदस्यता अपने आप रॉन्ग हो जाएगी, मतलब खत्म हो जाएगी। ओके, तीन वर्ष में एक बार प्रवेश दिया जाता है, हाँ बिल्कुल सही। इसमें जो एडमिशन होता है ये तीन वर्ष के लिए होता है, इससे ज्यादा नहीं, बार बार एडमिशन आपको लेना होगा, तीन वर्ष के लिए होता है एक बार में। ओके, और ये जो एडमिशन होता है छात्रों के लिए, मतलब जो सीखना चाहते हैं कल्चर उनके लिए, तो दीक्षा समारोह का आयोजन किया जाता है। लेकिन इसके जो स्टाफ हैं, जो ऑफिसर्स हैं, अधिकारी जो हैं, इनके लिए, इनके लिए क्या किया जाता है, इनके लिए मुखिया हंडी, मुखिया हंडी का आयोजन होता है। ठीक है, तो जो इसमें गलत है वो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट, धुमकुड़िया संस्था में महिलाओं की देखभाल करने वाली महि-, महिलाओं की देखभाल करने वाली महिलाओं को यहाँ पर इसके जगह होना चाहिए युवती होना चाहिए या फिर लड़कियों की, लड़कियों के लिए होना चाहिए, है ना। महिला को क्या कहा जाता है? <clears throat> तो अभी बताया गया कि ये Oraon में जो युवा गृह होता है इसको बोलते हैं धुमकुड़िया, और लड़कों के लिए अलग व्यवस्था होती है, लड़कियों के लिए अलग व्यवस्था होती है। लड़कों के लिए जो व्यवस्था होती है इसको बोलते हैं जोंक एड़प्पा। क्या बोलते हैं? जोंक एड़प्पा। जोंक एड़प्पा को ही बोला जाता है धांगर कुड़िया, धांगर कुड़िया। और लड़कियों के लिए जो व्यवस्था होती है उसको बोलते हैं पेल अड़प्पा। ओके, ये हो गया। तो इसका जो देखभाल करता है लड़कों के लिए उसको क्या बोला जाता है? उसको धांगर या महतो कहते हैं। ठीक है, धांगर या महतो को कहते हैं, या तो धांगर कहलाएगा या महतो कहलाएगा, और इसका जो असिस्टेंट होता है उसको कोतवार बोलते हैं। लेकिन पेल अड़प्पा की बात करें तो इसमें बड़की धांगरीन होती है। ओके, तो लड़कियों के लिए बड़की धांगरीन। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद अगर Munda ट्राइब के लिए बात की जाए तो नंबर एक पे आता है Santhal, नंबर दो पे क्या आ जाता है Oraon आ जाता है, नंबर थ्री पे क्या आ जाता है Munda आ जाता है, नंबर फोर पे आ जाता है Ho, और नंबर फाइव पे क्या आ जाता है, इसके बाद Kharwar आ जाएगा, फिर लोहरा आएगा, खड़ी आएगा। ठीक है, कितने क्वेश्चन बचे हैं? नहीं नहीं, खत्म होने वाला, ज्यादा नहीं है, ज्यादा नहीं है, खत्म होने वाला है। ये Kharwar हो गया, इस तरह से है। तो झारखंड में सबसे ज्यादा जनसंख्या Santhal है, फिर Oraon है, फिर Munda है। ओके, और अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग, ध्यान देना 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग नंबर एक पे आ जाएगा भील, नंबर दो पे आ जाएगा Gond, और नंबर तीन पे आ जाएगा Santhal. ओके, इस चीज का हाँ थोड़ा सा बाकी रह गया है।
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्लास का टाइम थोड़ा जल्दी नहीं होगा। हाँ आज लेट हो गया, मुझे आज जल्दी लेना चाहिए था क्लास, ये मेरे एंड से गलती हुई है, पहले लेना चाहिए था मुझे क्लास। भील, Gond, Santhal, हाँ याद रखिएगा। और 2001 के अकॉर्डिंग पहले Gond होता है फिर आता है भील, ठीक है। तो यहाँ पर जो तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है वो Munda ट्राइब है। कौन सा ट्राइब है? Munda ट्राइब है, ठीक है। आगे बढ़ें या फिर स्किप किया जाए? कल मैं दिन में रिवीजन करा दूंगा। आगे बढ़ें, इसमें कम से कम आधा घंटा लग जाएगा मुझे। क्वेश्चन कितने हैं? ये मेरे एंड से गलती हुई है, मुझे क्लास पहले स्टार्ट करना चाहिए था, कम से कम साढ़े सात या फिर आठ बजे जो है क्लास मुझे स्टार्ट कर देना चाहिए था, लेकिन ये क्लास साढ़े नौ में स्टार्ट हुआ है। क्या किया जाए बताइए आप लोग। कल नो सर, नो सर कहने का मतलब कि आगे बढ़ना या फिर नहीं बढ़ना है, बढ़ाइए, स्किप, ठीक है। Munda ट्राइब कर लेते हैं फिर देखते हैं, ठीक है। Munda ट्राइब हम लोग कर लेते हैं, रहने दीजिए सर कोई बात नहीं। अच्छा विवेक बोल रहे हैं रहने दीजिए। हाँ अच्छा इसलिए लग रहा है ना क्योंकि मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, एक बार आप पढ़ चुके हैं। और देखिए अच्छा क्यों लग रहा है, रीज़न ये है ना, सिस्टमेटिक वे से पढ़ाया जा रहा है, ज़्यादा क्या बोलते हैं हौच-पोच नहीं हो रहा है, कॉम्प्लिकेटेड मैं नहीं कर रहा हूँ, सब कुछ बता दूंगा तो फिर समझ में नहीं आएगा। तो धीरे धीरे जितना देना चाहिए उतना ही डोज आपको दिया जा रहा है। ऐसा करते हैं ना कि रहने देते हैं, क्योंकि होगा क्या कि हो ट्राइब में कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा, फिर Munda कंप्लीट हो जाएगा, हो ट्राइब बच जाएगा। और मैं चाहता हूं कि Kharwar पढ़ने से पहले, Kharwar पढ़ने से पहले Munda हो ये भी कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो ऐसा करते हैं कि कल जो है, कल क्लास एक एक्स्ट्रा क्लास में ले लूंगा, ठीक है, सात बजे या फिर आठ बजे, ठीक है। तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, उसमें जो है सात या फिर आठ बजे उसमें हम लोग क्या करेंगे, ये जो दो ट्राइब बच गया Munda और हो, इसका भी रिवीजन कर लेंगे। और इसका रिवीजन जब हो जाएगा तो फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे Kharwar, फिर लोहरा और Kharia. अब इसमें Kharwar लोहरा या फिर Kharwar लोहरा Kharia, ये मैं देख लूंगा, ठीक है। तो ये चीज देख लिया जाएगा, ठीक ना। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बात हमेशा आप याद रखिए कि झारखंड में जो अभी व्यवस्था चल रही है ना, आप सब लोग जानते हैं, तो ठीक है, जो आंदोलन वगैरह होगा वो आप कीजिए, लेकिन दिमाग में ये नहीं लाना है कि jpsc है या फिर JSSC है, इसका एग्ज़ाम कभी नहीं होगा, इसलिए तैयारी नहीं करनी है, ठीक है। एक बार एग्ज़ाम होगा और जब होगा हमेशा आप पछताते रहेंगे कि क्यों हम लोगों ने तैयारी नहीं किया था। तो कंटिन्यूटी बनी रहनी चाहिए, जहां आप प्रैक्टिस कर रहे हैं आप प्रैक्टिस करते रहिए, एमसीक्यू सॉल्व करते रहिए, कंसेप्चुअल क्लास देखते रहिए, ठीक है। एप्लीकेशन आ जाएगा, देखिए एप्लीकेशन कब का बन चुका होता है, लेकिन कुछ कुछ तैयार करवाया जा रहा है। बिल्कुल देखिए स्टार्ट हो रहा है ना, और ऐसा कोई पेड कोर्सेज मैं चलाता नहीं हूँ कि ज़्यादा बजट का मैं बना पाऊँ, ठीक है, ज़्यादा खर्च मैं कर पाऊँ, तो इतना लेकिन बनाया जा रहा है, इतना आपको मिल जाएगा इसमें कि अच्छा खासा प्रैक्टिस आप कर पाएंगे, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए किया जा रहा है, ओके। तो हम लोग मिलते हैं कल। Thank you for watching Jharkhand Pariksha, good night सभी को। ओके, हाँ कल कल जल्दी स्टार्ट किया जाएगा ऑलराउंडर, कल जल्दी स्टार्ट किया जाएगा। टेस्ट अभी फिलहाल बंद है, ठीक है। चलिए कल मिलते हैं, गुड नाइट सभी को, बाय।